हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम Coding Decoding के SSC CGL 2024 Tier 1 में पूछे हुए सारे क्वेश्चंस यहाँ पे करने वाले हैं। टोटल आपके 85 क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं। या आपके आने वाले एग्जाम के लिए सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। इससे आपको पता चलेगा कि लेटेस्ट में किस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। इससे पहले मैंने आपको जो CGL 2024 में सेट एनालॉजी के क्वेश्चन पूछे थे वो सारे क्वेश्चन आपको मैंने करवाए हैं। पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पे डाली हुई है, इसकी पीडीएफ भी मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, चाहे आप पहले प्रैक्टिस वहां से कर लें फिर देख लें जो आपको सॉल्यूशन नहीं आता है। और मैं और जो Reasoning कंप्लीट बैच वाले हैं और practice बैच वाले हैं उनके लिए मैंने ये पीडीएफ मॉक फॉर्म में वहाँ पे अपलोड कर दी है, यानी कि आप पहले टेस्ट के तौर पे इसे दे सकते हैं। ठीक है, जैसे आपके टेस्ट में क्वेश्चन आते हैं उस तरीके से आप ये देख सक दे सकते हैं। सेट एनालॉजी की भी डाली हुई है और आपका Coding Decoding की भी डाली हुई है, तो आप पहले वहाँ से आप इसे ज़रूर करना। तो यहाँ पे आप देखो पहला क्वेश्चन आपके सामने क्या है Coding Decoding में। आपको सबसे पहले इनकी पोजीशन याद होनी चाहिए। अगर आपको पोजीशन याद होगी तो आप क्वेश्चन को और जल्दी यहाँ पे कर सकते हो। इनके पोजीशन याद होनी चाहिए और इनके अपोजिट की पोजीशन भी याद होनी चाहिए और अपोजिट क्या होते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर ये आपको नहीं पता है कैसे याद करना है तो पहले मैंने वीडियो बनाई हुई है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। अब आप देखोगे क्या है question, in a certain code language, rival को ये लिखा है और टेक्स्ट को ये लिखा है, पॉइंट को आपको बताना है। अब देखोगे R I V L, rival को यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पी के टी सी जे। तो सबसे पहले आप ये देखते हैं इसके सामने जो आपका यहाँ पे है इनके बीच में गैप देखते हैं, तो आप देखोगे यहाँ पे आर से पी गए तो आप देखोगे अट्ठारह सोलह माइनस टू किया है, यहाँ आप देखोगे प्लस टू है, यहाँ आप देखोगे यहाँ भी आपका क्या किया हुआ है माइनस टू किया हुआ है, फिर आपने कहा प्लस टू है, फिर माइनस टू है। तो आपको यहाँ से देखने से ये पता चल रहा है कि ऑल्टरनेट पैटर्न चल रहा है minus two plus two minus two का। तो सेम आप यहाँ पे भी देख सकते हो। ठीक है, एग्जाम में आपको इसको लिखना नहीं है, जैसे अगर अभी तो मैं यहाँ पे इस तरीके से लिख के बता रहा हूँ, अगर आपने यहाँ पैटर्न देख लिया तो फिर आपको लिखना नहीं है, सीधे आपको देखना है। आप देखोगे टी से माइनस टू किया आर आया है, प्लस टू किया जी है, फिर माइनस टू है यहाँ पे वी है, फिर प्लस टू है यहाँ पे वी है, फिर आपका यहाँ पे माइनस टू है तो क्यू लिखा हुआ है। तो ऐसे ही पॉइंट को, आप पॉइंट को यहाँ पे लिखना मत, इस तरीके से यहाँ पे कलाकारी नहीं करनी है, सीधे आपको देखना है पॉइंट। यहाँ पे समझाने के लिए मैं लिख रहा हूँ। देखो P से माइनस टू गया तो आपने कहा P से पहले माइनस टू हो रहा है तो N आना चाहिए, जैसे ही आपने N आना चाहिए तो ये दो ऑप्शन तो सीधे एलिमिनेट हो गए। फिर O से प्लस टू करोगे तो O से प्लस टू क्या आएगा, Q आएगा, तो यहाँ पे एन क्यू आना चाहिए, तो ये भी आपका एलिमिनेट, तो सीधे आपका आंसर ऑप्शन थ्री हो जाएगा। तो ऐसे ही आपको एग्जाम में करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है यहाँ पे आर यू जी को ये लिखा हुआ है, आर यू जी को ई पी एस लिखा हुआ है, और आप देखोगे एस आई टी को यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, आर क्यू जी। तो यहाँ पे आप देखोगे आर से ई गया, एस से आर देखो, अब देखो पैटर्न यहाँ पे क्या क्या हो सकता है, या तो आपका जो गैप होगा जो उसके सामने लेटर लिखा होगा उसके बीच में गैप होगा, ये नहीं होगा तो फिर क्रॉस पैटर्न हो सकता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अब ये कैसे चेक करोगे, आर से ई देखो सेम गैप नहीं है, एस से आर यहाँ पे अलग गैप है। अगर इन दोनों का आपस में गैप होता है, जैसे आपने देखा आर से पी माइनस टू है और टी से आर यहाँ भी माइनस टू है, तो ये आपने देखा, लेकिन ऐसा यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है, तो इसका मतलब आपको क्रॉस पैटर्न चेक करना है। अब यहाँ पे देखो क्रॉस पैटर्न भी कैसा है, आर से एस गए, आपको दिख रहा है आर से एस ऐसे हो सकता है, तो आर से एस यानी कि आप बोलोगे अट्ठारह प्लस एक किया उन्नीस आया। ऐसे ही आप देखो क्या यहाँ पे एस से जी आपको नज़र आ रहा है, इस तरीके से आप बोलोगे एस से जी ये भी नहीं है, तो इसका मतलब ये वाला पैटर्न भी नहीं है। और क्या हो सकता है आप देखो इस तरीके से नहीं है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे देखना जी से ई, जी से ई आपको यहाँ पे दिख रहा है कि जी से ई गया तो माइनस टू किया है। ऐसे आप देखो टी से आर गया तो माइनस टू है, इस तरीके से आपको दिख रहा है। फिर आप देखो आर से पी गया, आर से पी गया तो यहाँ पे क्या है, आप बोलोगे आर से पी गया तो आपने माइनस टू देखा, और ऐसे ही एस से क्यू गया तो यहाँ भी माइनस टू है। फिर आप देखो यू से एस गया तो आप बोलोगे 21 से यहाँ पे माइनस टू है, ऐसी आई से जी गया तो माइनस टू है। तो पैटर्न देख रहे हो किस तरीके का पैटर्न है, ये आपका जिग जैग पैटर्न है, यानी कि एक फिक्स आपका क्रॉस पैटर्न भी नहीं है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इस टाइप से भी बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऐसे ही आप देखोगे सी ओ पी, तो सबसे पहले आपने कहा ये लास्ट वाला माइनस टू हो रहा है, तो पी से माइनस टू करेंगे तो यहाँ पे एन आना चाहिए। फिर उसके बाद आपने देखा सी से माइनस टू हो रहा है तो यानी कि यहाँ पे ए आना चाहिए, और फिर ओ से माइनस टू होगा तो आप बोलोगे यहाँ पे क्या आएगा, पंद्रह होता तो तेरह एम आना चाहिए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, एन ए एम होगा, ऑप्शन फोर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो ये पैटर्न ध्यान में रखना है, या आप इसे ऐसे भी बोल सकते हो, आपने इसे रिवर्स में लिख देना है। जैसे आप बोलोगे आर यू जी को मैं रिवर्स में लिखता हूँ, जी यू आर आता है, और उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे ई पी एस है, तो आप ये भी बोल सकते हो जी से ई गया माइनस टू किया, फिर यू से एस गया माइनस टू है, आर से पी गया माइनस टू है, इस तरीके से भी बोल सकते हो। लेकिन ये आपको ध्यान में रखना है, इस तरीके से ये फिक्स क्रॉस पैटर्न नहीं होता है, तो आपस में आपको देखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है मोर को ये लिखा है, ठीक है। अब ये आपका लेटर टू नंबर कोडिंग है, अब इसके नीचे आपके इसके नंबर आ सकते हैं, ठीक है, इसकी पोजीशन लिखी हो सकती है या इसके अपोजिट की। आपको साफ दिख रहा है कि एम के नीचे चौदह लिखा है, यानी कि एम का अपोजिट लिखा है। अब यहाँ पे लिखने की ज़रूरत तो नहीं है ऐसे, ठीक है, एग्जाम में आप नहीं लिखोगे। यहाँ पे चौदह बारह नौ बाईस दिया, तो आपको साफ दिख रहा है कि ये तो आपके अपोजिट है। एम का एम का अपोजिट एन होता है, ओ का अपोजिट एल होता है, यानी कि इनके अपोजिट की पोजीशन है। अब आपको अपोजिट याद होंगे तो आप तुरंत समझ जाओगे। ऐसे आर का अपोजिट नौ है, ठीक है, कैसे याद कर सकते हो, एम एन तो आपको पता ही होगा ये अपोजिट होता है। ओ का एल होता है, ठीक है, लव करके याद कर सकते हो। आर का इंडियन रेलवे, आई का अपोजिट आर होता है, ई का वी होता है, ये आप याद कर सकते हो। बाकी आपको ये भी ध्यान में रख सकते हो कि जो भी आपके इनके अपोजिट होंगे उनका आप सम करोगे तो आपको 27 मिलता है। तो यहाँ पे अपोजिट लिखा हुआ है, तो सीधे आप यहाँ पे देखोगे एस, एस का अपोजिट यानी कि आठ आपका होना चाहिए, तो ये दो ऑप्शन तो आपके नहीं होंगे। ए का अपोजिट जेड आठ के बाद छब्बीस होना चाहिए, आई का अट्ठारह होता है, ठीक है, ऐसे अट्ठारह होना चाहिए, और डी का यहाँ पे डब्लू तेईस होना चाहिए। तो आपका आंसर हो जाएगा आठ छब्बीस अट्ठारह तेईस, तो ये होगा। तो आप देखो ऑप्शन फर्स्ट है, तो ये इसका राइट आंसर हो गया। आप जितना यहाँ पे मैंने इस तरीके से लिखा है एग्जाम में आपको देखते ही समझ में आ जाना चाहिए, तभी आप इन क्वेश्चनों को जल्दी कर पाओगे। नेक्स्ट देखो, नेम को ये लिखा हुआ है एन ए एम ई, नेम को लिखा हुआ है F N B O, F N B O लिखा है तो यहाँ पे आप देखो क्या पैटर्न आप यहाँ पे देखोगे, आप देख रहे हो एन से एफ, एन से एफ देखोगे यहाँ पे गैप कितना है 14 से 6, तो आप बोलोगे 8 का गैप है। फिर आप देखो यहाँ पे आप देखो एन से पी, यहाँ 8 का गैप नहीं है तो इसका मतलब ये, ये तो नहीं है, तो फिर ये नहीं है, तो फिर मतलब सामने फेस वाइज यहाँ पे गैप नहीं है, तो फिर क्रॉस पैटर्न देखना है। क्रॉस पैटर्न देखोगे तो आपको दिखेगा एन से ओ आपको दिख रहा है यहाँ पे 14 प्लस 1 15, ई से एफ प्लस 1 है, ए से बी प्लस 1 है, एम से एन प्लस 1 है। ये वाला पैटर्न है, या आप इसे ऐसे भी बोल सकते हो कि इसको रिवर्स में लिख दूं ई एम ए एन और फिर यहाँ पे आप देखोगे एफ एन बी ओ लिखा हुआ है, तो ऐसे सिंपल आप प्लस वन कर दोगे, ठीक है। आप ऐसे समझाने के लिए मैं आपको यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। क्रॉस पैटर्न है, ऐसे आप इसे चेक कर सकते हो नैनो बी नैनो को। तो मैं सीधे यहाँ पे नेल को कर दे रहा हूँ एन ए आई एल. अब इसमें भी अगर आप ये समझ गए पैटर्न ये है तो आपको पता है एल से प्लस वन करना है तो यहाँ पे क्या आएगा, एम आना चाहिए। फिर एन से आप यहाँ पे प्लस वन करोगे तो आपको पता है यहाँ पे ओ आना चाहिए, यानी कि शुरुआत एम से ओ पे एंडिंग होनी चाहिए, ठीक है। ये आपको दिख रहा है तो ना तो ये ऑप्शन होगा, ना ये ऑप्शन होगा, ना ये होगा, तो आपका सीधे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन 4 यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है यहाँ पे, आप देखोगे यू यू इलेवन को यहाँ पे लिखा हुआ है P M thirty nine, sorry यहाँ पे लिखा हुआ है आर एक्स ट्वेंटी वन को, ठीक है, आर एक्स ट्वेंटी वन को लिखा हुआ है यहाँ पे यू यू इलेवन. ऐसे ही आप देखो पी एम थर्टी नाइन को यहाँ पे लिखा है एस जे ट्वेंटी नाइन। एक तो आपको सीधे समझ में आ रहा है यहाँ 10 का गैप है, यहाँ 10 का गैप है तो 17 से 10 यानी कि 7 होना चाहिए, तो ये ऑप्शन ये ऑप्शन तो नहीं होने वाले। इसमें भी आप देखोगे आर से यू गया तो आप बोलोगे 18 प्लस 3 21 और 24 से यू गया तो माइनस तीन है, प्लस तीन माइनस तीन है, यहाँ भी आपको प्लस तीन माइनस तीन दिख रहा है, तो आपका डी पी में भी यहाँ पे क्या होगा, डी पी 17 में भी यहाँ पे प्लस तीन होगा तो 4 3 7 जी होगा, और आप माइनस तीन करोगे तो यहाँ पे आपका एम यानी कि 13 और यहाँ पे आपका 10 माइनस करोगे तो 7 हो जाएगा, तो जी एम सात इसका आंसर होगा, ऑप्शन 3 होगा। तो इस टाइप का भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है जिसमें आपको लेटर और नंबर एक साथ दिए होंगे, ठीक है, लेटर और नंबर ये टाइप भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये आपका कंपैरिजन कोडिंग का, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है। जैसे मैं आपको एक बार यहाँ पे समझा दूंगा और आगे कितने भी सारे क्वेश्चन आएंगे आप आसानी से कर लोगे, और वो भी सेकेंड में। आप देखोगे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, in a certain code language what where how को ये लिखा हुआ है, ऐसे ही आपका वेयर there date को ये लिखा हुआ है, ऐसे आप देखोगे यहाँ पे विच what here को ये लिखा हुआ है। आपको बताना है कि हाउ को कैसे लिखा जाएगा। पहले मैं तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे लिख रहा हूँ, आप देखोगे what where how को क्या लिखा हुआ है, इसको लिखा हुआ है A A D D F F. Next है आपका वेयर there डेट, इसे आपका लिखा हुआ है D D Z Z Z Z P P. आगे आप देखोगे क्या है, विच what here, इसे आपका क्या लिखा हुआ है, इसे आपका लिखा हुआ है एफ एफ के के एल एल। ठीक है, अब आप देखो आपके सामने तीन स्टेटमेंट है, एक दो तीन। आपसे क्या पूछा गया, रिटर्न, ये हाउ को कैसे लिखा जाएगा, how is how written in that language. तो हाउ को कैसे लिखा जाएगा, तो आपको सबसे पहले ये देखना है जो हाउ है वो आपका किस स्टेटमेंट में है। यहाँ पे आप देखोगे जो हाउ है वो आपका ओनली फर्स्ट, फर्स्ट स्टेटमेंट में है। अगर ये फर्स्ट स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट में है तो इसका जो कोड भी होगा वो सिर्फ इसी स्टेटमेंट में होगा, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, मैंने क्या बोला, आपसे पूछा क्या गया है कि हाउ को कैसे लिखा जाएगा, तो आपको ध्यान में रखना है कि हाउ अगर आपका पहले स्टेटमेंट में है तो इसका कोड भी पहले स्टेटमेंट में होगा। अगर ये पहले और दूसरे स्टेटमेंट में होता तो इसका कोड भी दोनों में होता। तो अब ये आपके लिए आसान हो जाता है। जैसे आपने कहा आपका आंसर क्या होना चाहिए, हाउ आपका पहले स्टेटमेंट में है तो इसका आंसर जो होगा वो सिर्फ इन तीनों में से ही एक होगा। अब इन तीनों में से भी एक होगा, आप देखोगे क्या डबल ए हो सकता है, आप बोलोगे हाँ डबल ए हो सकता है क्योंकि ये डबल ए किसी दूसरे स्टेटमेंट में नहीं है। क्या डबल डी हो सकता है, आप कहोगे बिल्कुल नहीं हो सकता। मैंने क्या बोला, अगर हाउ आपका पहले स्टेटमेंट में है तो इसका कोड भी सिर्फ पहले स्टेटमेंट में ही होना चाहिए। तो आप देखोगे यहाँ पे डी डी तो यहाँ भी आ रहा है, तो ये नहीं हो सकता। क्या एफ एफ हो सकता है? नहीं हो सकता क्योंकि ये तीसरे स्टेटमेंट में भी आ रहा है। अगर एफ एफ तब होता जब ये पहले और तीसरे दोनों में होता। तो यहाँ पे इससे आपको पता चलता है, आपको सीधे देखना हाउ बोला है, हाउ आपका पहले स्टेटमेंट है में है तो इसका कोड भी इसमें होगा। क्या डबल ए हो सकता है? आप दूसरे में देखो डबल ए कहीं रिपीट नहीं हो रहा, ये हो सकता है। डबल डी नहीं हो सकता क्योंकि डबल डी दूसरे में आ रहा है। डबल एफ नहीं हो सकता क्योंकि डबल एफ तीसरे में आ रहा है। तो सीधे इसका आंसर क्या हो जाएगा, आप बोलोगे इसका आंसर होगा डबल ए, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। पहली बात तो ये समझ में आए कि जो आपका आंसर होगा पहले स्टेटमेंट में ही होगा, यानी कि A A D D F F में से एक होगा, तो जेड तो आपका हो ही नहीं सकता। ठीक है, ये कंपैरिजन करते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है और आप सभी कर लेंगे। बस मैं ये बता रहा हूँ कि आप और जल्दी कैसे कर सकते हो। अब जैसे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे क्या लिखा है, what is the code for it in that language. अब इट के लिए आपको बताना है। आप देखो आपका इट कहाँ है, आपने कहा इट जो है आपका पहले स्टेटमेंट में भी है और आप बोलोगे इट जो है आपका दूसरे स्टेटमेंट में भी है, तो इसका मतलब जो इसका कोड होगा वो दोनों में होना चाहिए। तो क्या यहाँ पे वीसी हो सकता है? आप कहोगे वीसी हो सकता है दोनों स्टेटमेंट में। क्या एनटी हो सकता है? आप बोलोगे एनटी नहीं हो सकता क्योंकि ये यहाँ तो नहीं है। इट अगर दोनों में है तो इसका कोड भी दोनों में होगा। एपी हो सकता है, एपी बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वीसी हो जाएगा, ऑप्शन थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है आपको बताना है फूड, ठीक है। फूड के लिए क्या होगा, अब देखो फूड है कहाँ, पहले स्टेटमेंट में तो फूड है ही नहीं, पहले स्टेटमेंट में फूड नहीं है तो ना इसका कोड ना तो ए ओ होगा, ना ही बी ओ होगा, ना ही सी होगा, अपना आप इसका आंसर बी ए हो गया। सिंपल है। फूड आपका इसमें है तो इसका कोड भी इसी में होना चाहिए। तो देखो बी ए जो है ये सिर्फ इसी में, बाकी सी ओ और बी ओ तो यहाँ भी आ रहे हैं। ये बात समझ में आ गई आपके। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, बी हो गया। बहुत आसान क्वेश्चन है और आसानी से आप कर भी लोगे। नेक्स्ट आपका क्या है, यहाँ पे सिल्क को लिखा गया है एस I L के, सिल्क को यहाँ पे लिखा गया है टी I L के। अब देखो एस से टी प्लस वन हुआ, आई को यहाँ पे सेम लिखा हुआ है, एल को यहाँ पे आपका एम लिखा हुआ है, सॉरी यहाँ पे एम, एस I L के को यहाँ पे टी I am L लिखा हुआ है, टी I am L लिखा हुआ है। आप देखो एल से एम प्लस वन, के से एल प्लस वन, तो यहाँ पे आपको देख के क्या समझ में आ रहा है, कंसोनेंट और वॉवल्स का खेल है यहाँ पे, यानी कि स्वर और व्यंजन का। जो भी आपके कंसोनेंट है उसमें तो प्लस वन किया हुआ है, और जो आपका यहाँ पे वॉवल्स है उसमें आपका कुछ भी नहीं किया, प्लस जीरो बोल सकते हो या आपका सेम लिखा हुआ है। तो ऐसे ही आप यहाँ पे चेंज को कर सकते हो, C H A N G जी। अब ये तो आपको पता है कि लास्ट में ई आना है, ई आना है क्योंकि ये आपको इनको बदल नहीं रहा है, जो भी आपके स्वर हैं, जो भी आपके वॉवल्स हैं उसको सेम लिख रहा है, तो लास्ट में ई है तो ये ऑप्शन तो आपका बिल्कुल नहीं होने वाला, ठीक है। तो बाकी आप देखोगे सी के यहाँ पे प्लस वन करेगा डी आएगा, एच को आई आएगा, यहाँ पे डी आई ए होना चाहिए, डी आई जैसे ही आपने कहा तो ये ऑप्शन भी एलिमिनेट, ये इसका आंसर हो जाएगा। बाकी आप देखो ओ एच यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आपको ऐसे ही ऑप्शन देखने हैं और इसी तरीके से आप इसे जल्दी कर सकते हो, तो थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे सेट को लिखा गया thirty seven, S C T, set को यहाँ पे लिखा है थर्टी सेवन, तो आप देखोगे थर्टी सेवन है तो इनकी पोजीशन लिखो, पोजीशन ऐड करोगे उन्नीस पाँच बीस, तो इसको देख के आपको सीधे समझ में आ रहा है कि ये आपका थर्टी सेवन तो नहीं होने वाला, ये आपका उनचालीस पाँच यहाँ पे चौवालीस हो जाएगा, तो ये आपका नहीं होना। तो इनके अपोजिट की पोजीशन भी हो सकती है, उसका सम भी हो सकता है, वो आप यहाँ पे कर सकते हो। अब ये भी कर सकते हो कि यहाँ पे आपको पता है जो भी आपके अपोजिट होते हैं उसका सम क्या होता है, ट्वेंटी सेवन होता है, यानी कि एक पेयर का सम ट्वेंटी सेवन होता है। यहाँ पे तीन पेयर हैं तो ट्वेंटी सेवन इंटू थ्री करोगे एट्टी वन आएगा, उसमें से फिर आप जो इसका सम है वो माइनस करोगे तो वो अपोजिट का सम आ जाता है। लेकिन यहाँ पे आपके लेटर कम है तो सीधे जोड़ भी सकते हो आपको, जो आपको यहाँ पे ईजी पड़ता है। एस की पोजीशन क्या है, उन्नीस है, इसका अपोजिट क्या होता है आपका एच होता है, उसकी पोजीशन आठ है। ई का आपका अपोजिट क्या होता है, वी होता है, उसकी पोजीशन बाईस है। टी का आपका अपोजिट क्या होता है, आप बोलोगे जी होता है, ये याद होनी चाहिए। और टी का अपोजिट जी कैसे याद कर सकते हो, मैंने आपको बताया गिफ्ट टेक करके, यानी कि गिफ्ट टेक आप देखोगे तो गिफ्ट जी का अपोजिट टी होता है, ये आपको याद होनी चाहिए। तो यहाँ पे टी का अपोजिट यहाँ पे क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो आप देखोगे बाईस आठ कितना होता है, तीस, तीस प्लस सात सैंतीस। तो आप देख सकते हो कि ये आपका क्या है, इनके अपोजिट का सम आपको यहाँ पे दिया हुआ है। ऐसे ही आप मिक्स का कर सकते हो। मैं आपको यहाँ पे वार का बताता हूँ, डब्ल्यू ए आर। तो आप देखोगे डब्लू, डब्लू का अपोजिट क्या होता है, डी होता है, तो यानी कि चार, ए का छब्बीस हो गया। आर का अपोजिट क्या होता है, आई होता है, इंडियन रेलवे करके बताया तो नाइन होता है। तो छब्बीस चार तीस, तीस और नौ क्या हो जाएगा, उनचालीस हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो होगा यहाँ पे उनचालीस होना चाहिए। तो यहाँ पे ऑप्शन जो है आपका twenty nine forty one twenty one thirty two, तो इसका आंसर यहाँ पे आपका होगा थर्टी नाइन यहाँ पे होगा, ठीक है। तो थर्टी नाइन यहाँ पे होगा तो ऑप्शन टू होगा, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन अगर ऑप्शन मॉक टेस्ट में अगर जिसने दे दिया है, अगर गलत हुआ है तो उस एक मार्क्स ऐड कर लेना, थर्टी नाइन इसका आंसर होगा, ठीक है। थर्टी नाइन होगा क्योंकि सम आपका छब्बीस चार तीस नौ उनचालीस आ रहा है, तो थर्टी नाइन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्या है, बी ई एल एल को यहाँ पे एम के एफ ए लिखा हुआ है, ठीक है। बी ई एल एल को बी ई एल एल, इसे क्या लिखा हुआ है, M K F A, M K F A लिखा हुआ है। तो आप देखोगे बी से एम, अब बी से एम देखो, यहाँ देखो B O N D, B O N D E M P A, कैसे आपको पता चलेगा कि क्रॉस पैटर्न। अब देखो यहाँ से बी से एम के बीच में गैप जो है ज़्यादा है, यहाँ आपका बी से ई के बीच में कम है, तो सीधे आपको ध्यान रखना है कि क्रॉस पैटर्न हो सकता है। आप यहाँ पे दिख भी रहा है बी से ए माइनस वन लिखा हुआ है, बी से ए माइनस वन आपको दिख रहा है। फिर एल से एम देखोगे यहाँ पे आपका प्लस वन है, डी से ई आप देखोगे प्लस वन है, तो यहाँ पे आपका माइनस वन प्लस वन ये ऑल्टरनेट पैटर्न चल रहा है इस तरीके से। ई से एफ आप देखोगे यहाँ पे प्लस वन है, फिर एल से यहाँ पे माइनस वन है, ठीक है। अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा है तो आप इसको रिवर्स करके वो यहाँ पे बोल सकते हो, जैसे मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। आप कहोगे बी एल एल को रिवर्स में लिखो तो ये आपका एल एल ई बी आ जाएगा और इसके नीचे एम के एफ ए लिखा हुआ है। तो आप बोलोगे एल से एम गया प्लस वन है, एल से के गया माइनस वन है, ई से एफ गया प्लस वन है, बी से ए गया आपका माइनस वन है। तो ऐसे आप बोल सकते हो, रिवर्स में भी आपका हो सकता है, या क्रॉस पैटर्न में समझ में आए तो आप उससे कर लो। ऐसे ही आप बी एल ई डब्ल्यू को यहाँ पे करोगे तो रिवर्स में लिख दो, आप बोलोगे डब्ल्यू ई एल बी आएगा, और फिर माइनस वन करो प्लस वन करोगे तो आप बोलोगे डब्ल्यू एक्स आ जाएगा, एक्स से शुरुआत होने वाली है, आप ऑप्शन में देखोगे सभी में एक्स है। फिर माइनस वन होगा तो आपका डी आ जाएगा, एक्स डी होना चाहिए, तो ये ऑप्शन नहीं है। फिर आप देखोगे यहाँ पे प्लस वन होगा तो आप बोलोगे यहाँ पे एल एम आ जाएगा, फिर माइनस वन होगा तो ए आ जाएगा, तो एक्स डी एम ए होगा, X D M A option first जो होगा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, how is chair, chair को क्या लिखा जाएगा। अब क्या लिखा जाएगा, आप देखो चेयर आपका दोनों में है, पहले स्टेटमेंट में भी चेयर दिख रहा है, दूसरे में भी चेयर दिख रहा है, तो इसका मतलब इसका कोड जो होना चाहिए दोनों में होना चाहिए। क्या एस के हो सकता है? आप बोलोगे एस के नहीं हो सकता क्योंकि ये सेकंड स्टेटमेंट पे आपका नहीं है। क्या एम आई हो सकता है? आप बोलोगे हाँ एम आई हो सकता है क्योंकि ये एम आई यहाँ भी है यहाँ भी है। अगर आपसे जो पूछा है वो दोनों स्टेटमेंट में है तो उसका कोड भी दोनों में होगा। तो आप देखोगे एम आई दोनों में है तो इसका राइट आंसर ऑप्शन थ्री हो जाएगा एम आई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है यहाँ पे टी आई जेड जेड, इसे लिखा हुआ है वी के बी बी और यहाँ पे लिखा है क्यू, आप यहाँ पे देख सकते हो टी से वी, टी से वी गए तो आपने कहा बीस प्लस दो बाईस आपको दिख रहा है, आई से के गए तो आपको यहाँ पे प्लस टू दिख रहा है, जेड से भी ये तो प्लस टू है, सिंपल ही दिख रहा है, प्लस टू यहाँ पे किया हुआ है। तो सीधे आप यहाँ पे सी के ए यू को कर लो, सी के ए यू को प्लस टू करोगे तो यहाँ पे ई आना चाहिए, तो ई से शुरुआत होगी तो ये तो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। प्लस टू करोगे के पे plus two, eleven plus two तेरह, यानी कि ई एम होना चाहिए, तो ये भी ऑप्शन नहीं, सीधे आपका आंसर क्या है, ऑप्शन थ्री है। तो ये इसका पैटर्न है, यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन भी ध्यान में रखना है। आप देखो कंफ्यूज्ड को सेवन लिखा है, चेन को चार लिखा है, आपको एडल्टहुड को बताना है क्या है। अब आपको ये तो पता है कि इनका सम तो कभी सेवन इस तरीके से नहीं आएगा, तो यहाँ पे क्या हो सकता है कि जितने यहाँ पे लेटर हैं वो यहाँ पे लिखा हो सकता है। आप देखो टोटल कितने लेटर हैं यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आठ है, लेकिन यहाँ पे सात लिखा है, यानी कि यहाँ पे number of letters minus one लिखा है। इस वर्ड में जितने लेटर हैं उसमें से एक कम करके यहाँ पे सेवन लिखा गया। तो यहाँ पे आप देखोगे टोटल कितने हैं, पाँच है, पाँच से एक कम यहाँ पे चार लिखा है। तो यहाँ देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल आपके यहाँ पे नौ हैं। तो नौ से आपका एक कम करेंगे तो आपका यहाँ पे कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन थ्री यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, वेरी को ये लिखा गया है, वी ई आर आई को ये लिखा है, वी ए आर आई को ये लिखा है, तो ए को क्या लिखा जाएगा। तो ये बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये भी आपका कंपैरिजन कोडिंग का ही है। आप देखो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आपको मिलेंगे, मेंस में भी पिछली बार ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो आप सिंपल वही करना है जो अभी तक मैंने किया। आप बोलोगे ए आपका कौन से स्टेटमेंट में है, आप बोलोगे ए जो है आपका पहले स्टेटमेंट में तो है ही नहीं, इसका मतलब इसका कोड जो होगा वो पहले स्टेटमेंट में से नहीं होगा। ना तो छः हो सकता है, ना ही तीन हो सकता है, ना ही एक हो सकता है, ना ही चार, बचा क्या, ऑप्शन टू आठ होगा। ठीक है, मैंने आपको क्या बताया एक बार और समझा देता हूँ। ये वाला क्वेश्चन वी ई आर वाई को यहाँ पे लिखा है सिक्स थ्री वन फोर। ऐसे आप देखोगे वी ए आर वाई को यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वन फोर थ्री एट, ये आपका लिखा हुआ है। अब देखो आपसे क्या पूछा गया, ए, तो आप देखो ए आपका कौन से स्टेटमेंट में, आप बोलोगे ए तो आपका दूसरे स्टेटमेंट में, तो इसका मतलब इसका जो कोड होना चाहिए वो सिर्फ दूसरे स्टेटमेंट में ही होना चाहिए। क्या वन हो सकता है, नहीं।
वन तो आपका रिपीट है। क्या चार हो सकता है? चार भी नहीं हो सकता क्योंकि चार दोनों में है। क्या तीन हो सकता है? तीन भी नहीं हो सकता क्योंकि दोनों में। तो क्या होगा? आठ बचा, तो यही आपका होगा ए के लिए आठ। समझ में आया? या आप ऐसे भी बोल सकते हो वेरी में जो आपके हैं वो तो बिल्कुल ही आंसर नहीं हो सकते क्योंकि यहाँ तो पहले स्टेटमेंट में ए है ही नहीं, तो ये तो आपके बिल्कुल आंसर नहीं हो सकते। समझ में आ गया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट है डिमांड को ये लिखा गया है, सप्लाई को ये लिखा गया, प्रोडक्ट को क्या लिखा जाएगा। अब देखो इसके नीचे हो क्या सकता है, इनकी पोजीशन से रिलेटेड ही यहाँ पे नंबर लिखे होंगे। आप देखो डी के नीचे आपको चार दिख रहा है तो सीधे आपको समझ में आ रहा है कि इसकी पोजीशन यहाँ पे लिखी हुई है D A M N D. देखो इसके नीचे क्या हो सकता है, इसकी पोजीशन चार पाँच तेरह एक चौदह चार है, इसके नीचे इसकी पोजीशन लिखी हो सकती है। आपने कहा चार लिखा है तो चार ही इसकी पोजीशन लिखी है। अब ई के नीचे पाँच नहीं लिखा है लेकिन दस लिखा है तो इसका मतलब यहाँ पे इसका डबल किया हुआ है। एम के नीचे फिर से तेरह लिखा हुआ है, ए के नीचे यहाँ पे दो लिखा हुआ है यानी कि फिर से डबल किया हुआ है, फिर एन के नीचे फोर्टीन लिखा हुआ है और फिर डी के नीचे आपका चार लिखा हुआ। अब इसे देखते हुए आपको क्या समझ में आ रहा है, ऑल्टरनेट पैटर्न तो नहीं है, ऑल्टरनेट होता तो एन के नीचे भी यहाँ पे अट्ठाईस लिखा होना चाहिए था, ये तो आपको नहीं दिख रहा है, यानी कि डी के नीचे होता एक को छोड़ के। यहाँ पे ये आपको ध्यान रखना है कंसोनेंट और वोवल्स का यहाँ पे पैटर्न हो सकता है। आप बोलोगे कंसोनेंट की तो पोजीशन लिखी हुई है और जो आपके वोवल्स हैं उनको आपका यहाँ पे डबल किया हुआ है, यही आपको दिख रहा है। तो सीधे आप यहाँ पे प्रोडक्ट को करेंगे। अब यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब आपको ऐसे लिखने की ज़रूरत नहीं है। पी के नीचे सोलह आएगा तो ये ऑप्शन तो नहीं होगा। आर के नीचे अट्ठारह आना चाहिए तो आप देखोगे ये ऑप्शन भी नहीं होगा। फिर ओ के नीचे तीस आना चाहिए, पंद्रह दूनी तीस होना चाहिए, यानी कि ये आपका वॉवल्स है तो तीस होना चाहिए, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। सीधे आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन टू यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखो फिर से आया, what is the code for more. More के लिए क्या होगा, आप देखो मोर आपका इस स्टेटमेंट में भी है, इस स्टेटमेंट में भी है, यानी कि दोनों स्टेटमेंट में, तो इसका कोड भी दोनों में होना चाहिए। क्या पी बी हो सकता है? नहीं, पी बी इस वाले स्टेटमेंट में नहीं है, दूसरे वाले में। क्या जी क्यू हो सकता है? आप बोलोगे हाँ जी क्यू होगा क्योंकि दोनों में है। एस टी आपका दोनों में नहीं है तो जी क्यू इसका आंसर ऑप्शन थ्री करेक्ट। बिल्कुल आसान क्वेश्चन। फिर देखो फिर से वही ओ के लिए क्या होगा, आप देखो ओ आपका दोनों में है तो इसका कोड भी दोनों में होना चाहिए। क्या सेवन दोनों में है? नहीं है। क्या नाइन दोनों में है? नहीं है, ये नहीं होगा। क्या थ्री दोनों में है? नहीं है। क्या फाइव दोनों में? हाँ, आप बोलोगे फाइव यहाँ भी है, फाइव यहाँ भी है, क्योंकि ओ आपका दोनों स्टेटमेंट में तो इसका कोड भी दोनों में होगा, तो ओ के लिए आपका क्या हो जाएगा फाइव, ऑप्शन थर्ड यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखो यहाँ पे क्या है, V A I N, V A I N को यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, O K B Y, O K B I. अब देखो वी से ओ है, यहाँ पे वी से यू है, तो गैप तो बराबर नहीं है लेकिन क्रॉस में आपका हो सकता है। आप ये बोल सकते हो कि यहाँ पे क्या है, अगर आप देखोगे वी से वाई, अगर आप क्रॉस में देखते हो तो आप बोलोगे वी से वाई बाईस तीन प्लस तीन है, एन से ओ आप बोलोगे चौदह प्लस एक है, ए से बी प्लस एक है, आई से के नौ दो ग्यारह प्लस टू है। इस तरीके का पैटर्न आपको नज़र आ रहा है। अब देखो यहाँ पे अगर आप समझ नहीं पा रहे हो तो वही बात यहाँ पे समझा देता हूँ कि आप रिवर्स में लिखो इसे, ठीक है, रिवर्स में लिख लो, या आप ऐसे भी समझ सकते हो वी ए आई एन, इसे आपका लिखा हुआ है ओ के बी वाई। तो आप देखो एन से ओ गया, आपने कहा यहाँ पे एन से ओ गया तो प्लस वन किया है, आई से के गया तो आप बोलोगे प्लस टू किया है, नौ दो यहाँ पे ग्यारह, और आप देखो ए से बी गया तो प्लस वन है, और वी से वाई गया तो आप बोलोगे प्लस तीन है। तो ऐसे ही आप यहाँ पे वी आर बी को करके देख लो, वी आर बी को आप बोलोगे बी से आपका प्लस वन होगा तो सी होना चाहिए, आर से प्लस टू होगा तो आप बोलोगे यहाँ पे टी होना चाहिए, और ई से प्लस वन होगा तो आप बोलोगे यहाँ पे एफ होना चाहिए, और वी से आपका फिर से यहाँ पे क्या होगा प्लस तीन होगा तो वाई होना चाहिए, तो सी टी एफ वाई होना चाहिए। तो सी टी एफ वाई किस में, ऑप्शन फर्स्ट में, तो ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसे भी आप देख सकते हो, या आपको वही क्रॉस पैटर्न ही है, ठीक है। बस यहाँ पे अगर मैं इस तरीके से बनाऊंगा तो कई लोग समझ नहीं पाते हैं कि किस में प्लस वन क्या है, किस में प्लस टू क्या है, तब इस तरीके से समझा रहा हूँ। या आप इसको रिवर्स में करके भी समझ सकते हो, जैसे वी ए आई एन को आपने ऐसे रिवर्स में लिख दिया एन आई ए वी, और फिर यहाँ पे आपने पैटर्न देख लिया ओ के बी वाई कैसे लिखा हुआ है। जैसे आपको समझ में आए, आप कहोगे एन से ओ गया प्लस वन है, फिर आई से के प्लस टू है, ए से बी प्लस वन है, और वी से वाई प्लस तीन है। आप देखो लास्ट में प्लस तीन हो रहा है, तो यहाँ भी आप देख सकते हो वर्ब, ठीक है, यहाँ पे आपका वी है, ठीक है, तो वी यहाँ पे आपका वी है, ये वी है, ठीक है, वी से आपका वाई जाएगा, तो आप देखोगे अगर आप इसे रिवर्स में लिखो तो वी से वाई, यहाँ भी वाई होना चाहिए था लास्ट में, तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि वाई इस ऑप्शन में ही है, ठीक है, इसमें भी है, ये दो ऑप्शन तो एलिमिनेट कर सकते हो। तो ये भी आप देखोगे ऑप्शन एलिमिनेट करके भी आप यहाँ पे जल्दी से कर सकते हो। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, C T F Y. Next question देखो क्या है। नेक्स्ट है B U Z Z Y को दस लिखा है, किंग को आठ लिखा। अब देखो इतना छोटा नंबर है तो कहीं ना कहीं क्या होगा, इसमें जो लेटर है उससे रिलेटेड पैटर्न हो सकता है। ये आपको बहुत ध्यान में रखना है, ये पैटर्न कई बार पूछेंगे। अब देखो दस लिखा है, इसमें टोटल, इस वर्ड में टोटल कितने लेटर हैं, आप बोलोगे पाँच है, तो पाँच का दुगना कितना लिखा है, दस लिखा है। इसमें टोटल कितने हैं, आप बोलोगे चार है, चार का दुगना कितना है, आठ है। इसमें टोटल कितने हैं, आप बोलोगे तीन, तीन छः, तो छः का दुगना कितना हो जाएगा, बारह। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन थर्ड बारह। नेक्स्ट देखो मैन के नीचे पंद्रह तीन सोलह लिखा है। अब देखो अभी तक तो इसके नीचे आपका लेटर लिखे थे, अब नंबर लिखे तो नंबर में भी वही पैटर्न होगा जो हम लेटर में देख रहे हैं। अब देखो इसकी पोजीशन क्या होती है, तेरह एक चौदह, ये पोजीशन होती है। आप इसके नीचे या तो पोजीशन लिखी होती या इसमें कुछ ऐड कर सकते हैं। जैसे आप देखो पंद्रह लिखा है तो इसका मतलब आप बोलोगे प्लस टू ऐड किया तो पंद्रह आया, यहाँ प्लस टू ऐड किया तो तीन आया, यहाँ प्लस टू ऐड किया तो सोलह आया, तो पंद्रह तीन सोलह लिखा है। ऐसे ही आप देखोगे एस एच ई में भी आप देख सकते हो, ठीक है। फिर आपको सीधे ओ यू टी में देखना है, ये आपको देखना है, ऐसे लिखना नहीं है, ठीक है। अगर आप देख के ही समझ जा रहे हो, एम ए एन में भी, इसमें भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, अगर पोजीशन याद होगी तो आप सीधे समझ जाओगे। तो ये आसान क्वेश्चन होते हैं, तो इनको उतनी जल्दी ही आपने करना है। तो ओ यू टी को आप देखोगे आपका पंद्रह दो सत्रह होना चाहिए, इक्कीस दो तेईस होना चाहिए, बीस दो बाईस होना चाहिए, यानी कि सत्रह तेईस बाईस इसका आंसर होना चाहिए। तो सत्रह तेईस बाईस आपको दिखेगा ऑप्शन थर्ड में, तो ये इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है। नेक्स्ट है ब्रिंग को यहाँ पे ये लिखा गया सात चौदह नौ अट्ठारह दो। अब देखो यहाँ पे क्या हो सकता है, ठीक है, फिर से वही जो अभी हम लेटर्स के साथ लेटर टू लेटर वाले में पैटर्न लगा रहे थे वही यहाँ पे पैटर्न है। अब देखो इसके नीचे या तो इसकी पोजीशन लिखी होगी, अगर इसकी पोजीशन नहीं लिखी हुई है तो क्रॉस में भी तो पैटर्न होता है, तो क्रॉस वाले की पोजीशन लिखी हो सकती है। अब आपको इसके नीचे सात दिखा तो आप बोलोगे अरे ये तो जी है, ये क्रॉस में लिखा हुआ है सात। फिर आपने देखा एन है, अरे ये चौदह लिखा हुआ है। फिर आपने देखा नौ है, क्रॉस में है। फिर आर है, आपने कहा आर की पोजीशन अट्ठारह, बी की पोजीशन दो, ये क्रॉस में लिखा हुआ है। या आप देखो अब ऐसे समझ में नहीं आ रहा तो इसको रिवर्स में लिख दो, रिवर्स में लिख के इसकी पोजीशन लिखी हुई है, बात सिर्फ ये है। तो ऐसे ही आप यहाँ पे फॉरगिव को रिवर्स में लिखोगे, आप बोलोगे E V I G R O F, ये है, इसकी पोजीशन लिख दो, यानी कि पाँच बाईस नौ सात अट्ठारह पंद्रह छः, ये होना चाहिए, ठीक है। पाँच बाईस नौ, पाँच बाईस नौ आपका होना चाहिए, ये ऑप्शन तो नहीं होगा। पाँच बाईस नौ सात अट्ठारह पंद्रह छः, तो पहला ऑप्शन है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि आपका रिवर्स में लिखा हुआ है, रिवर्स में लिखा हुआ है, फिर उनकी पोजीशन लिखी हुई है, तो ये आप ध्यान में रखना। नेक्स्ट देखो फेस्ड को ये लिखा हुआ है और यहाँ पे देखो एफ से जी छः प्लस एक सात, वी प्लस बाईस प्लस एक तेईस, तो आपको दिख रहा है ना प्लस वन आपको दिख रहा है, तो यहाँ पे एल प्लस वन यानी कि तेरह एम होना चाहिए और यहाँ सभी में एम भी है। फिर आप देखोगे ए से, ए से जेड तो माइनस वन आपको दिख रहा है, ए से माइनस वन किया हुआ है, तो ऐसे ही आप यहाँ पे देखोगे, ठीक है, यहाँ भी देखो ए से जेड है तो ए से जेड यानी कि एम के बाद तो जेड आना चाहिए, तो ये ऑप्शन और ये ऑप्शन तो सीधे एलिमिनेट हो गया आपके, ठीक है, ये ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया यहाँ पे, इतना ही देख के तो आपका ये आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे पैटर्न क्या है, plus one minus one plus one minus one, इस तरीके का यहाँ पे पैटर्न चल रहा है, तो ये आप यहाँ पे ध्यान में रखना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फिर से देखो इसके नीचे क्या लिखा हुआ है, बारह अट्ठारह, आपको दिख रहा है एफ आई वी है, तो मैंने क्या बताया इसकी पोजीशन से रिलेटेड ही तो कुछ होगा। तो आप देखो छः नौ बाईस पाँच है, तो छः दूनी बारह दिख रहा है, नौ दूनी अट्ठारह दिख रहा है, बाईस दूनी चौवालीस दिख रहा है, पाँच दूनी दस, सिंपल है, ठीक है। डबल आपका किया हुआ है सभी का डबल, तो आप देखोगे यहाँ पे देयर थ्री को करोगे बीस दूनी चालीस से स्टार्टिंग होनी चाहिए, आठ दूनी सोलह, अट्ठारह दूनी छत्तीस और दस दस होना चाहिए, ठीक है। तो ये ऑप्शन नहीं होगा, ये ऑप्शन भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, लास्ट में दस दस है तो ऑप्शन टू यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, आप देखोगे डब्ल्यू आई एस के को ये लिखा है, ठीक है, डब्ल्यू आई एस के इसको लिखा हुआ है डी आर एच पी। अब देखो अगर आपको अपोजिट याद होंगे तो बिल्कुल आपको सीधे दिख रहा है डब्ल्यू का अपोजिट डी है, आई का अपोजिट आर है, एस का अपोजिट एच है, के का अपोजिट पी है। बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन ये कहने में आसान है, अगर आपको याद होगा तो इनके अपोजिट याद होने चाहिए, ठीक है। तो आप देखोगे बैंक को क्या लिखाया जाएगा, बी का अपोजिट वाई होता है, तो ना तो ये होना चाहिए ना ये होना चाहिए। ए का अपोजिट जेड होता है और एन का अपोजिट एम होता है, तो ये आपका ऑप्शन टू यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ये भी आपका आंसर नहीं होगा, अपोजिट यहाँ पे पैटर्न है, सभी का अपोजिट यहाँ पे लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, नेक्स्ट देखो N G R P, N G R P को क्या लिखा हुआ है, आप बोलोगे जे सी एन एल लिखा हुआ है। ऐसे आप देखोगे यहाँ पे एफ के एल टी को, एफ के एल टी को यहाँ पे क्या लिखा है, बी जी एच पी लिखा हुआ है। अब देखो एन से जे गया तो माइनस चार दिख रहा है, एफ से बी गया माइनस चार है, जी से सी माइनस चार है, आर से एन माइनस चार है, पी से एल माइनस चार है। अभी माइनस चार कैसे कह रहा हूँ, आपको पोजीशन याद होगी तो पोजीशन याद करनी जरूरी है, तुरंत समझ में आ जाएगा। तो ऐसे आप देखोगे एस से, एस से माइनस चार करोगे तो पंद्रह, यानी कि आप बोलोगे ओ आना चाहिए यहाँ पे, एस क्यू यू ओ है, माइनस चार करोगे तो ओ आएगा, ना तो ये होगा ना ये होगा। उसके बाद क्यू से चार करोगे, यानी कि क्यू की पोजीशन सत्रह होती है, इससे सत्रह से माइनस चार करोगे तो आपको क्या मिलेगा, एम मिलेगा, यानी कि तेरह। तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे पैटर्न क्या है, माइनस चार माइनस चार माइनस चार माइनस चार क्या हुआ है, तो आसान पैटर्न है, ऑप्शन फोर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फिर से वही क्वेश्चन आपको बताना है प्ले के लिए क्या कोड होगा। अब देखो प्ले आपका कौन से स्टेटमेंट में, आप बोलोगे सर प्ले तो आपका दोनों स्टेटमेंट में है, तो इसका कोड भी जो होगा दोनों में होगा। क्या ए ई हो सकता है? आप बोलोगे ए ई नहीं हो सकता क्योंकि दोनों में नहीं है। क्या टी सी हो सकता है? आप बोलोगे हाँ टी सी हो सकता है, ये दोनों में है। एन एक्स हो सकता है? नहीं, एन एक्स दोनों में नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, टी सी, ऑप्शन फोर यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फिर से वही क्वेश्चन, टॉक का कहाँ होगा? आप देखोगे टॉक आपका दोनों में है, दोनों में है, तो इसका कोड भी दोनों में हो सकता है। तो आपको सीधे दिख रहा है ये जो वाई टी है यही दोनों में है, बाकी कोई भी आपका दोनों में नहीं है, तो इसका सीधे आंसर ऑप्शन थ्री वाई टी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है बुक को ये लिखा हुआ है, शॉप को ये लिखा गया है, तो आप देखोगे बुक को जेड, यहाँ से आपको सीधे दिख रहा है, अगर बुक को यहाँ पे जेड लिखा हुआ है तो आपको दिख रहा है माइनस टू किया है, एस से क्यू यहाँ भी माइनस टू किया है पोजीशन, तो एन से माइनस टू होगा तो यहाँ पे एल आना चाहिए, यानी कि सभी में एल आना चाहिए, तो ये ऑप्शन तो नहीं होगा। फिर ओ से एन, ओ से एन आप बोलोगे यहाँ पे क्या है माइनस वन है, फिर ओ से एन माइनस वन है, और के से आई आप बोलोगे के से आई आपका माइनस टू है। तो यहाँ पे पैटर्न क्या दिख रहा है, अगर मैं आपको ऐसे समझाऊँ तो आप देखोगे जेड एन एन आई, यहाँ पे क्या है, आपने कहा माइनस टू है, यहाँ पे माइनस वन है, यहाँ भी माइनस वन है, और यहाँ आपका क्या है, आपका फिर से माइनस टू है। तो ये आपको दिख रहा है, ये आपके कंसोनेंट है, कंसोनेंट में माइनस टू है, और जो आपके वॉवल्स हैं, जो आपके स्वर हैं, उसमें माइनस वन है। ऐसे ही आप एस एच ओ पी में भी आप देख सकते हो, ठीक है। या ऐसा भी हो सकता है पहले और लास्ट में माइनस टू शुरू और बीच वालों में माइनस वन हो, तो ये आपको ध्यान में रखना है, ऐसा भी हो सकता है। तो हम देख लेते हैं, एस से माइनस टू किया तो यहाँ पे क्यू है, सही है। एच से माइनस वन किया, ठीक है, एच से माइनस वन नहीं है तो यहाँ पे माइनस टू है, देखो एफ लिखा हुआ है, तो इसका मतलब यही पैटर्न। तो ये ध्यान में रखना जो मैंने बताया, ऐसा भी हो सकता है कि पहले और लास्ट में माइनस टू हो और बीच में माइनस वन, ठीक है, कई बार ऐसे भी होता है, इसलिए दूसरे को चेक कर लेना। यहाँ पे माइनस टू है, देखो एक कंसोनेंट में माइनस टू है, तो यही पैटर्न है। तो आपको एन ओ टी एस, इसे आप करोगे एन ओ टी एस, तो आप देखोगे एन से आपको यहाँ पे माइनस टू करना है तो एल आएगा, यहाँ ओ है माइनस वन करोगे तो यहाँ पे एल के बाद आपको एन मिलेगा, तो आपका यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है, तो सीधे आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, फिर से वही क्वेश्चन है, कंपैरिजन कोडिंग स्टैंड के लिए आपको बताना है। अब देखो स्टैंड आपका पहले स्टेटमेंट में है, क्या दूसरे स्टेटमेंट में नहीं, क्या तीसरे स्टेटमेंट में है, रॉकीज माउंटेन नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका जो कोड होना चाहिए वो सिर्फ पहले स्टेटमेंट वाला ही होना चाहिए, या तो तैंतीस होगा या छियासठ होगा या चौवालीस होगा। तो आपका ये तो कभी आंसर नहीं हो सकता। क्या तैंतीस होगा, आप देखोगे नहीं। थर्टी थ्री क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये तो आपका रिपीट हो रहा है। अगर आपका जो स्टैंड आपका पहले स्टेटमेंट में है तो उसका कोड भी सिर्फ पहले स्टेटमेंट में होगा। सिक्सटी सिक्स भी नहीं हो सकता, सिक्सटी सिक्स हो सकता है क्योंकि और कोई स्टेटमेंट में नहीं है। फोर्टी फोर नहीं हो सकता क्योंकि फोर्टी फोर यहाँ भी आ रहा है। तो इसका सीधे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर सिक्सटी सिक्स जो होगा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, M U T U A L, देखो यहाँ भी आप देखो मैंने क्या बोला, या तो इसके नीचे इसकी पोजीशन आएगी, अगर इसकी पोजीशन नहीं आ रही है तो एक बार देख लो क्या क्रॉस में तो पोजीशन नहीं आ रही है। आपको दिख रहा है यहाँ पे इसके नीचे बारह लिखा है और एल की पोजीशन भी बारह होती है, तो इसका मतलब क्रॉस पैटर्न है, इसमें क्रॉस में पोजीशन लिखी गई है। अब या तो मैं इस तरीके से बता दूं कि ये बारह है, फिर ऐसे एक है, फिर इक्कीस है, ऐसे लिखा हुआ है, या मैं आपको ये बोल दूं कि इसको रिवर्स में करके इसकी पोजीशन लिखी हुई है, आप समझ जाओगे रिवर्स में करके, यानी कि म्यूचुअल को मैं रिवर्स में लिखता हूँ तो L A U T U M आएगा। तो आप देखो इसकी पोजीशन बारह, एक, इक्कीस, बीस, इक्कीस, तेरह लिखी हुई है, यही तो लिखा हुआ है। आसान क्वेश्चन है, बस रिवर्स में। अब इसके नीचे लेटर भी लिखे हो सकते हैं, या इसके नीचे और क्या पैटर्न हो सकता है, प्लस वन माइनस वन इस तरीके से भी लिखा जा सकता है। ऐसे ही मॉड्यूल को हम करेंगे तो रिवर्स में लिख देते हैं, तो या पहले हम इनकी पोजीशन लिख लेते हैं फिर रिवर्स में लिख लेते हैं। आप बोलोगे तेरह, पंद्रह, चार इक्कीस बारह पाँच, तो रिवर्स में आप लिखोगे तो पाँच बारह इक्कीस चार पंद्रह तेरह, ये आंसर होना चाहिए। तो पाँच बारह इक्कीस चार, पाँच बारह इक्कीस चार पंद्रह तेरह, तो ऑप्शन टू है यहाँ पे, तो ऑप्शन टू क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है ग्लोबल को ये लिखा हुआ है, फॉरेस्ट को ये लिखा हुआ है और इम्पैक्ट को ये क्या लिखा जाएगा, ये आपको ध्यान में रखना है, ये अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। ये पैटर्न में बहुत बार पूछा जाता है। अब देखो ग्लोबल को क्या लिखा हुआ है, G L O B L. यहाँ पे आप देखोगे इसके नीचे इसकी पोजीशन तो आपको दिख नहीं रही है, ठीक है, इसके नीचे इसकी पोजीशन नहीं दिख रही है। यहाँ एफ को तेईस लिखा हुआ है, ये आपको देखो यहाँ पे क्या पैटर्न है। अगर आप यहाँ पे देखते हो इसे बाईस लिखा हुआ है, ठीक है, आप यहाँ पे देखोगे सत्रह या कुछ भी लिखा हो सकता है, तो इस पैटर्न को ध्यान में रखना है। यहाँ पे पैटर्न क्या है, अगर आप देखते हो जी का अपोजिट क्या होता है, टी होता है। जी का अपोजिट क्या होता है, टी होता है। इसमें प्लस टू किया तो बाईस लिखा है। एल का अपोजिट क्या होता है, ओ होता है, इसमें प्लस टू किया तो सत्रह लिखा है। ओ का अपोजिट क्या होता है, एल, इसमें प्लस टू किया, इसमें प्लस टू किया, एल में प्लस टू किया तो आपका यहाँ पे चौदह लिखा हुआ है। फिर बी का अपोजिट क्या होता है, वाई होता है, इसकी पोजीशन में प्लस टू किया यानी कि पच्चीस होती है इसकी पोजीशन, इसमें प्लस टू किया तो यहाँ पे सत्ताईस लिखा हुआ है। ए का अपोजिट क्या होता है, जेड, इसमें प्लस टू किया तो यहाँ पे अट्ठाईस, इसकी पोजीशन में। ऐसे ही एल का अपोजिट क्या होता है, ओ, और इसमें प्लस टू किया तो यहाँ पे सत्रह लिखा हुआ है, ठीक है। ये पैटर्न ध्यान में रखना है। अब या आप इसे ऐसे भी बोल सकते हो कि जी में पहले प्लस टू कर लो, जैसे आपने जी में प्लस टू किया या सॉरी माइनस टू कर लो, ई आया उसका अपोजिट लिखा हुआ है, उसकी पोजीशन लिखी है। या इसी को हम दूसरे तरीके से भी बोल सकते हैं, एक पैटर्न तो ये है, या इसी को आप ऐसे भी बोल सकते हो, देखो G L O B L, ठीक है, इसके नीचे क्या लिखा हुआ है, बाईस सत्रह चौदह सत्ताईस अट्ठाईस सत्रह। आप देखोगे इनकी पोजीशन देखो सात बारह पंद्रह दो एक और आपका बारह। आप देखो इनका सम देखो, इसका सम देखो उनतीस है, यहाँ सम देखो उनतीस है, यहाँ सम देखो उनतीस है, यहाँ भी उनतीस है, यहाँ भी उनतीस है, यहाँ भी उनतीस है। तो आप ये बोल सकते हो कि जो आपका ये दिया हुआ है इनकी पोजीशन और जो यहाँ पे नंबर दिया है इनका सम क्या आ रहा है, ट्वेंटी नाइन आ रहा है। तो दो तीन पैटर्न यहाँ पे मतलब दोनों से सेम ही आंसर आता है। चाहे आप इस तरीके से याद कर लो, ठीक है, कि अपोजिट किया फिर प्लस टू किया हुआ है, या आप ये भी बोल सकते हो पहले माइनस टू किया फिर अपोजिट लिखा हुआ है। तो ये पैटर्न तो आपको ध्यान में रखना ही है, बहुत बार पूछा जाता है। मतलब आप देखो जो भी एसएससी एग्जाम करा रही हो उसमें ये क्वेश्चन तो, इस पैटर्न का क्वेश्चन तो आपको दिखेगा ही दिखेगा। तो ऐसे ही आप यहाँ पे इम्पैक्ट को करोगे I M P A C T, ठीक है। या तो आप इनकी पोजीशन में प्लस करके 29 करके कर लो, जैसे मैंने ये बताया, पहला तरी, एक तरीका ये है। दूसरा आप ऐसे कर लो, आपने कहा आई का अपोजिट क्या होता है, आप बोलोगे आर होता है अपोजिट, एम का अपोजिट एन होता है, ठीक है, एम का अपोजिट एन होता है, और पी, पी का अपोजिट क्या होता है, पी का अपोजिट के होता है, ए का जेड होता है, सी का एक्स होता है, और टी का क्या होता है, जी होता है। तो इनकी पोजीशन से minus two, sorry plus two, plus two करोगे तो अट्ठारह बीस होगा, प्लस टू करोगे तो सोलह होगा, प्लस टू करोगे तो आप बोलोगे तेरह होगा, प्लस टू करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा छब्बीस प्लस दो अट्ठाईस, प्लस टू करोगे तो यहाँ पे आपको छब्बीस मिलेगा, और जी में प्लस टू करोगे तो आपको यहाँ पे नौ मिलेगा। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, बीस सोलह, बीस से स्टार्टिंग होनी चाहिए तो ये नहीं होगा, लास्ट नौ पे एंडिंग होनी चाहिए तो आपका ये तो नहीं होगा, बीस सोलह, बीस सोलह तेरह, बीस सोलह तेरह ये भी नहीं होगा, फिर अट्ठाईस छब्बीस नौ तो ये भी नहीं होगा। आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक है। सभी को समझ में आया तो इसे ध्यान में रखना, या आप ये भी बोल सकते हो इनका जो सम आ रहा है वो आपका क्या आ रहा है, सबका 29 आ रहा है, ठीक है, जैसे ये वाला पैटर्न मैंने यहाँ पे बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हस्बैंड को ये लिखा गया, सिस्टर को ये लिखा गया है, तो यहाँ से आठ दो दस दिख रहा है और उन्नीस दो इक्कीस दिख रहा है, यानी कि प्लस टू तो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। फिर आप देखोगे यू में प्लस वन किया हुआ है, आई में आप देखोगे यहाँ पे प्लस वन किया हुआ है, फिर आप देखो एस में प्लस टू है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे समझा ही देता हूँ, सिस्टर को करता हूँ क्योंकि इसमें कम लेटर हैं तो आसानी से इसे हम बता सकते हैं। सिस्टर को यहाँ पे U J U V F T लिखा हुआ है, देखो एस से U plus two plus one, फिर प्लस टू, फिर टी से वी, टी से वी प्लस टू, ई से एफ प्लस वन, ठीक है, और फिर आपका आर से टी प्लस टू। तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, देखो प्लस वन जो है वो आपका यहाँ पे किस में दिया गया है, वॉवल्स में प्लस वन किया गया। तो पैटर्न क्या है, कंसोनेंट में तो प्लस टू है और जो भी सारे आपके वॉवल्स हैं यानी कि स्वर हैं उसमें प्लस वन किया, यही तो पैटर्न दिख रहा है। देखो आई में प्लस वन है, ई में प्लस वन है, तो ऐसे ही आप ब्रदर को कर लो, B R B R O T H E R, इसे आप करोगे तो आप देखोगे बी में प्लस टू करना है तो आपका यहाँ पे डी से शुरू होना चाहिए, तो डी से शुरू होगा तो ये तो नहीं होने वाले। दूसरा आप देखो आर है, लास्ट में भी आपका प्लस टू होगा तो टी आना चाहिए, तो आप बोलोगे लास्ट में टी आना चाहिए, तो आप देखोगे ये ऑप्शन भी नहीं होगा। यही तो पैटर्न है, पैटर्न आपको समझ में आ गया तो ऐसे ही करना है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थ्री हो जाएगा, और जो इसका पैटर्न है वो आप पैटर्न यहाँ पे देख सकते हो।
ठीक है, तो ये आपको समझ में आया होगा कैसे हम यहाँ पे क्वेश्चन कर रहे हैं और कैसे आपको जल्दी करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, in a certain code language retain को ये लिखा हुआ है, मैच्योरिटी को ये लिखा है। तो अब यहाँ पे आप देखोगे जो भी लेटर आपको यहाँ दिख रहे हैं वही लेटर आपको यहाँ दिख रहे हैं, तो इसका मतलब ये भी क्रॉस पैटर्न होगा, यानी कि इनको या तो रिवर्स में लिखा हुआ या मतलब एक दूसरे को लेटर को क्रॉस में कहीं लिखा जा सकता है। अब देखो पहली चीज़ तो मुझे ये नज़र आ रही है, डी को जो डी है लास्ट वाला उससे यहाँ पे डी लिखा हुआ है, और यहाँ भी देखो ये वाई को वाई लिखा हुआ है, तो इसका मतलब यहाँ भी एल को एल लिखा होना चाहिए लास्ट में, तो लास्ट में तो आपका एल ही आना चाहिए, तो ये ऑप्शन और इसमें तो कभी आप मार्क नहीं कर लगाओगे। उसके बाद आप देखोगे अगर मैं इसे यहाँ पे लिख के बताता हूँ R E T A I N E D, इसे यहाँ पे लिखा हुआ है, आप बोलोगे E N I A T E R D, ये लिखा हुआ है, यानी कि इस डी को तो सेम लिखा हुआ है। बाकी आप देखोगे बाकी क्या है, इस जो बाकी बचा हुआ है इसे रिवर्स में लिखा हुआ है, देखो ई एन इसे रिवर्स में लिखा हुआ है यहाँ पे E N I A I A T E R reverse में लिखा है, तो सेम आप देखोगे आप यहाँ पे फायरवॉल को भी ऐसे ही लिखोगे F I R E W A L L, तो यहाँ पे तो एल ही आना चाहिए और इससे आपको रिवर्स में लिख देना है, तो आपका यानी कि L A W E R I F, ये इसका आंसर हो जाएगा। एल ए डब्ल्यू से शुरू होगा, L A W E R I F, E R I F, तो ये तो आपका होगा नहीं, तो आपका आंसर आ, क्या होगा एल ए डब्ल्यू, तो ये भी नहीं होगा, एल ए डब्ल्यू तो यही ऑप्शन बचा, ठीक है, तो L A W E R I F L, तो ऐसे भी आपका पैटर्न यहाँ पे पूछा जा सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन थ्री यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वी ए टी को फोर्टी थ्री लिखा हुआ है, ए डब्ल्यू डब्ल्यू को फोर्टी सेवन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हम इसकी पोजीशन का सम करके देखते हैं। ये तो आपको सीधे समझ में आ रहा है कि इनकी पोजीशन का ही सम है। देखो एक ए डब्ल्यू डब्ल्यू एक प्लस तेईस प्लस तेईस, तेईस दूनी छियालीस प्लस एक सैंतालीस लिखा हुआ है। तो ऐसे जेड एच यू को कर लो छब्बीस प्लस आठ प्लस इक्कीस, तो आप देखोगे छः एक सात, सात सात चौदह पंद्रह पाँच आना चाहिए, तो एक ही ऑप्शन है, यूनिट डिजिट पचपन इसका हो जाएगा, छब्बीस आठ चौंतीस, चौंतीस में बीस चौवन और एक पचपन आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन टू इसका करेक्ट होगा। पोजीशन का सम है सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, एफ एल बी एस को एक सौ छप्पन लिखा हुआ है देखो, और इसे दो सौ अट्ठाईस लिखा है, तो कहीं ना कहीं या तो ऐसा होगा इनकी पोजीशन का सम करेंगे, फिर बड़े नंबर पर जाना है तो किसी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब वन फिफ्टी सिक्स मिलेगा। तो हम देख लेते हैं F L V S, F L V S को आपका यहाँ पे वन फिफ्टी सिक्स लिखा है, तो आप ये बोलोगे छः बारह दो उन्नीस, तो आपका बारह छः अट्ठारह दो बीस, यानी कि यहाँ पे आपका थर्टी नाइन आ जाएगा। आप यहाँ से वन फिफ्टी सिक्स जाना है तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, आप बोलोगे चार से मल्टीप्लाई करो, चार नंबर छत्तीस छः, तीन चार तीन बारह तीन पंद्रह, एक सौ छप्पन आ गया। यानी कि हमने पहले इनकी पोजीशन का सम किया, फिर चार से मल्टीप्लाई किया तो वन फिफ्टी सिक्स आया। तो ऐसे ही हम यहाँ पे करते हैं वी डी जेड एन को करते हैं, आप देखोगे बाईस चार छब्बीस और चौदह, तो ये आपका बाईस चार छब्बीस, छब्बीस दूनी बावन होगा, बावन और दस आपका कितना हो जाएगा बासठ, बासठ और चार छियासठ आएगा, यानी कि इसका सम छियासठ आ रहा है, इसे चार से मल्टीप्लाई करना है तो चार छक चौबीस, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। यूनिट डिजिट आपका चार है, आप इसे कर भी सकते हो, चार छक चौबीस की चार आपका दो, चार छक चौबीस, चौबीस और दो छब्बीस, दो सौ चौंसठ। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन थ्री यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, स्टेट को यहाँ पे अस्सी लिखा हुआ है, फेमस को एट्टी फाइव लिखा है, फॉरेस्ट को आपको बताना है क्या लिखा जाएगा। तो अब हम यही देखेंगे कि पहले पोजीशन का सम करके देख लेते हैं। ई एस टी ए टी, इसे आपका क्या लिखा हुआ है, आप बोलोगे पाँच उन्नीस बीस एक बीस पाँच, तो ये आपका उन्नीस और एक बीस हो जाएगा, बीस बीस आपका साठ हो गया ये, और पाँच पाँच दस, ये आपका सत्तर आ गया, सत्तर आ गया। यहाँ पे अस्सी लिखा है तो आप बोल सकते हो कि यहाँ पे प्लस दस करेंगे तो अस्सी आ जाएगा, ऐसे पैटर्न हो सकता है। फॉरेस्ट को यहाँ पे कर लेते हैं, आप फेमस को कर लेना, ठीक है, F O R E S T, F O R E S T, forest को आप यहाँ पे करोगे तो आप देखोगे छः पंद्रह अट्ठारह पाँच उन्नीस बीस, तो यहाँ देखोगे पंद्रह पाँच बीस और पंद्रह पाँच बीस और बीस आपका चालीस हो जाएगा, और दो यहाँ दोगे तो आपका साठ हो जाएगा, और एक और दे दो तो अस्सी हो जाएगा, और आपका यहाँ पे बचा कितना, अस्सी, अस्सी तीन बचा तो एट्टी थ्री आ जाएगा, एट्टी थ्री आएगा, और प्लस दस ऐड करना है तो एट्टी थ्री में दस ऐड करोगे तो आपका कितना आ जाएगा, नाइन्टी थ्री आ जाएगा। तो ऑप्शन थ्री क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है बर्थडे को ये लिखा हुआ है, तो यहाँ देखो वही लेटर हमें दिख रहे हैं जो यहाँ थे वही हैं। देखो वाई को वाई लिखा है और एस को एस लिखा है, इससे पहले ही पैटर्न किया तो एन को लास्ट में एन आना चाहिए, तो आपको एक ही ऑप्शन दिख रहा है तो ये आंसर हो जाएगा। बाकी जो है यहाँ पे उनको रिवर्स में लिखा गया है, ठीक है, आप देख भी सकते हो इनको आपका रिवर्स में लिखा गया है, A D H T R I V reverse में, वही पैटर्न है जो अभी हमने इससे पहले किया था। आप देख सकते हो वाई को वाई लिखा है, एस को एस लिखा है, तो यहाँ पे एन को एन लिखा होना चाहिए था लास्ट में, और यही ऑप्शन है जो एन लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, टाइट को ही लिखा है, आपको बताना है एन, एन आपका कौन से उसमें, आप बोलोगे सर एन तो पहले स्टेटमेंट में है नहीं, तो इसका मतलब ना तो इस, इसका आंसर इसमें से कोई भी नहीं हो सकता, नाइन फोर फाइव सेवन में से कोई नहीं हो सकता, नाइन भी नहीं होगा, फाइव भी नहीं होगा, सेवन भी नहीं होगा, ऑप्शन थर्ड इसका, ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। मैंने आपको बताया है एन आपका जिस स्टेटमेंट में भी हो, स्टेटमेंट में होगा उसका कोड भी उसी में होगा, तो यानी कि एन आपका सेकेंड में है तो इसका कोड सिर्फ यहाँ पे क्या हो सकता है, तीन हो सकता है, बाकी ना तो सात होगा ना ही पाँच होगा, और ना ही आपका 9 होगा। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन 4 यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फिर से उसी तरीके का क्वेश्चन, अचीव को बताना है। अचीव आप, अचीव के लिए क्या होगा, आप देखो अचीव आपका कौन से स्टेटमेंट में है, आप बोलोगे अचीव तो आपका सेकेंड स्टेटमेंट में है, तो इसका मतलब इसका कोड भी जो होना चाहिए सेकंड वाला ही होना चाहिए, यानी कि जो पहले में है वो तो हो ही नहीं सकता। अगर अचीव आपका सेकंड में है तो इसका कोड भी सेकंड से ही होगा, पहले वाला ना तो एफ ई होगा, ना ही एम ओ होगा, ना ही यहाँ पे टी ई, टी ई हो सकता है, जेड ए भी नहीं होगा क्योंकि जेड ए पहले में, तो ये भी नहीं होगा। आपका आंसर ऑप्शन 4 है। काफ़ी आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है आपका ओ ए एस आई एस, इसे आपका यहाँ पे लिखा हुआ है आर जे टी बी एन। आप बोलोगे ओ से आर पंद्रह प्लस तीन अट्ठारह है, तो क्या, क्या यहाँ पे ओ एस आई एस को ये लिखा हुआ है, तो क्या यहाँ पर भी पंद्रह प्लस तीन अट्ठारह यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ तो डी लिखा हुआ है, इसका मतलब ये वाला पैटर्न तो नहीं है, फिर आपका क्रॉस में हो सकता है। देखो ओ से एन आपको दिख रहा है माइनस वन किया है, एस से आर प्लस वन किया है, ए से बी आप बोलोगे प्लस वन है, आई से जे प्लस वन है, ठीक है, और एस से टी आप बोलोगे यहाँ पे आपका प्लस वन है, ये आपको दिख रहा है। यानी कि आप यहाँ पे बोल सकते हो कि पहले वाले से तो माइनस वन कर रहे हैं, ठीक है, पहले वाले से माइनस वन कर रहे हैं, और जो एस से आर है, ठीक है, ये भी सॉरी माइनस वन है, तो ये कहीं ना कहीं आपका क्रॉस पैटर्न है। और ये यहाँ पे आपको इस, ऐसे समझ में नहीं आएगा तो मैं आपको रिवर्स में लिख के समझा देता हूँ, ठीक है। इसे आप रिवर्स में लिखो, S I S A O, इसके नीचे लिखा हुआ है R J T B N, तो आप देखोगे एस से आर माइनस वन, आई से जे प्लस वन, एस से टी आपका प्लस, यहाँ पे आपका प्लस वन है, उन्नीस से एक बीस, नौ दस, ए से बी माइनस वन है, और ओ से एन आप बोलोगे यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे प्लस वन है और माइनस वन है। तो ऐसा है यहाँ पे पैटर्न, जो आपके बीच वाले हैं उसमें तो प्लस वन है और लास्ट में जो है माइनस वन है। यहाँ पे कंसोनेंट और वॉवल्स वाला गेम नहीं है, आप देखोगे आई को प्लस वन लिखा हुआ है, ओ को माइनस वन लिखा है। इसमें ऐसा है पहले और जो लास्ट है उसमें माइनस वन, बीच वालों में प्लस वन है। तो ऐसे ही हम ओ सी सी यू आर को कर लेते हैं, रिवर्स में लिख लेते हैं, तो आप बोलोगे are you C C O आएगा। आर से माइनस वन करोगे तो आपको यहाँ पे मिलने वाला है क्यू, और ओ से भी माइनस वन करोगे तो आपको यहाँ पे मिलने वाला है एन। तो क्यू से स्टार्टिंग एन पे एंडिंग होनी चाहिए, तो पहला ऑप्शन नहीं, दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, सीधे आपका आंसर ऑप्शन 4 यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सभी को समझ में आ गया पैटर्न क्या है। बाकी आप देखोगे यहाँ प्लस वन है, वी है, यहाँ प्लस वन है, डी आएगा और यहाँ भी डी आएगा, और ऑप्शन आप देखोगे तो ऐसे ही आपको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, ए सी, ये तो बहुत ही आसान है, ए सी के ओ को क्या लिखा है, जेड एक्स पी एल, ये सारे अपोजिट हैं, अपोजिट ये वाला पैटर्न है। तो ऐसे ही पी यू के ई को यहाँ पे पी का अपोजिट के हो जाएगा, यू का आपका यहाँ पे एफ होगा, के का यहाँ पे पी होगा और ई का भी होगा, तो के एफ पी भी इसका आंसर होगा, जो कि ऑप्शन थर्ड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, आपको बताना है वी के लिए क्या लिखा जाएगा। अब देखो वी आपका किसमें, पहले स्टेटमेंट में, दूसरे में तो है ही नहीं वी, तो इसका मतलब इसका कोड भी पहले में ही होना चाहिए। आप ऑप्शन देखो, क्या छः हो सकता है, आप बोलोगे छः नहीं हो सकता क्योंकि छः तो आपका दोनों में है, ये नहीं हो सकता। क्या आठ हो सकता है, आप बोलोगे आठ तो पहले वाले में है ही नहीं, अगर वी आपका पहले वाले में तो इसका कोड भी यही पहले वाले में ही होना चाहिए, तो आठ तो आपका नहीं हो सकता क्योंकि ये दूसरे में। क्या नौ हो सकता है, आप बोलोगे नौ हो सकता है। क्या सात हो सकता है, सात भी नहीं हो सकता, तो सीधे आपका राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन थ्री हो गया, नाइन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है फिर से आपको यहाँ पे बताना है सी के लिए क्या होगा। आप देखो सी आपका पहले स्टेटमेंट में, तो इसका आंसर सात तीन नौ में से ही एक होना चाहिए, सात तीन नौ में से ही एक होना चाहिए, तो आठ तो बिल्कुल नहीं हो सकता। क्या सात हो सकता है, आप बोलोगे सात यहाँ नहीं है, सात यहाँ नहीं, तो सात ही यहाँ पे हो सकता है, ऑप्शन फोर हो जाएगा। ठीक है, थ्री क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि थ्री आपको यहाँ रिपीट दिख रहा है। नौ क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि नौ आपको रिपीट दिख रहा है, जबकि आपका जो सी है वो तो सिर्फ आपका पहले स्टेटमेंट में ही है, तो इसका कोड जो होगा वो पहले में ही होगा और किसी में रिपीट नहीं होगा। तो सेवन ही एक ऐसा नंबर है जो पहले में है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, ऑप्शन फोर करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखो T A B U, T A B U को यहाँ पे क्या लिखा है, एस बी ए वी। आप देखोगे क्या है, टी से एस, आपने बोला टी से एस है माइनस वन प्लस वन, फिर आप बोलोगे बी से ए माइनस वन है, फिर ये यू है, यू से वी आप बोलोगे यहाँ पे प्लस वन है, तो ये minus one plus one minus one वाला है। तो ऐसे आप टी ए आई एल को करोगे तो आप बोलोगे माइनस वन होगा तो आपका यहाँ पे एस होना चाहिए, और आपका प्लस वन होगा तो बी होगा, एस बी होना चाहिए, तो आपका ना तो ये होगा ना ये होगा, फिर से माइनस वन होगा तो एच होना चाहिए, एस बी एच होना चाहिए, तो ये भी नहीं होगा, तो आपका राइट आंसर ये होगा। पैटर्न आपके सामने ये लिखा हुआ है, तो एस बी एच एम इसका ऑप्शन थ्री यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपको बताना है सनसाइन के लिए क्या होगा। अब देखो सनसाइन आपका पहले स्टेटमेंट में है, दूसरे स्टेटमेंट में भी है, तो इसका कोड जो होगा वो दोनों में होना चाहिए। क्या एस एच हो सकता है, आप बोलोगे एस एच पहले में है, एस एच दूसरे में भी है, तो एस एच हो सकता है। आगे आप देखो क्या के ओ हो सकता है, आप बोलोगे के ओ पहले में है और के ओ दूसरे में, यानी कि ये दोनों में तो के ओ भी हो सकता है। ठीक है, अभी भी हमें ये नहीं पता कि दोनों में से होगा कौन, दोनों हो सकते हैं। क्या जेड एम हो सकता है, जेड एम बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि जेड एम दोनों में नहीं है। क्या एफ क्यू हो सकता है, एफ क्यू भी नहीं हो सकता। तो आपको ये तो नहीं पता है कि एस एच और के ओ में से कौन सा होगा, लेकिन ये पता है कि इनमें से एक ही होगा। ठीक है, तो देखो सनसाइन दोनों में है तो इसका कोड भी जो होगा वो दोनों में होगा। आपने देखा एस एच और के ओ जो है वो आपका दोनों में है, तो इसका मतलब इन दोनों में से एक हो सकता है। तो आप क्या बोलोगे, आइदर एस एच और के ओ, तो इन दोनों में से एक इसका कोड होगा, आइदर एस एच और के ओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है आपको बताना है आई के लिए क्या होगा। तो आप देखो आई कौन से स्टेटमेंट में, आई पहले में, आई दूसरे में तो है ही नहीं, तो इसका मतलब 1 2 3 6 5 में से तो कोई भी इसका कोड नहीं होने वाला, ना तो 1 होगा, ना ही आपका 6 होगा, ना ही आपका 5 होगा, तो इसका सीधे आंसर ऑप्शन 4 हो जाएगा। आप देखो आई आपका पहले में है तो इसका कोड भी इन्हीं में से एक होगा, ना कि इनमें से एक। तो आप देखोगे यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4, 4 इसका करेक्ट होगा, क्योंकि आप देखोगे 4 जो है वो केवल फर्स्ट स्टेटमेंट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हीट को 132 लिखा है, एस बी वाई जेड को 144 लिखा है, बड़ा नंबर है तो इनकी पोजीशन का सम से आपका कुछ पैटर्न हो सकता है। आपने कहा H I T, H I T लिखा तो आपने कहा 8 9 20, आपने लिखा कितना हो जाएगा 20 और 8 28 और आपका एक 30, इसका सम जो आएगा 38 आएगा। अब 38 से आप 132 पे नहीं जा सकते, आप देखो 2 से मल्टीप्लाई करोगे 3 अट्ठा 24, 4 अट्ठा आपका यहाँ पे 32 तो आ रहा है, ठीक है, लेकिन आपका 4 अट्ठा 32, 2 3 4 3 12, 12 और 3 15, 152 आ रहा है। तो इससे तो आप नहीं जा पा रहे हो, इससे नहीं जा पा रहे हो तो इनके अपोजिट की पोजीशन करके देख लो। इनका अपोजिट आप करोगे तो आप देखोगे यहाँ पे एच का अपोजिट आप करते हो तो एच का अपोजिट कितना आता है, एच का अपोजिट एस होता है 19, आई का 18 और टी का अपोजिट जी होता है उसकी पोजीशन 7, तो 18 18 36, 36 और एक 37, 37 में अगर आप 7 जोड़ोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा 40 4 44, 44 मिल जाएगा। अब अगर आपको 132 चाहिए यानी कि यूनिट डिजिट 2 चाहिए तो किससे मल्टीप्लाई करोगे, 3 से। तो आपने कहा 3 चक्को 12 की 2, 1, 3 चक्को 12 और एक 13, 132 आ गए। यानी कि आप बोलोगे इनके अपोजिट का हम सम कर रहे हैं, फिर 3 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अब ये 3 क्या हो सकता है, या तो फिक्स नंबर भी हो सकता है या इसमें जितने लेटर हों वो भी हो सकता है। जैसे इसमें आपके 3 लेटर हैं तो 3 से मल्टीप्लाई क्या हो, आप यहाँ पे देखो वाई आर एफ को कर लो इसको सीधे, क्योंकि अगर तीन, 3 से मल्टीप्लाई किया होगा तो 3 फिक्स नंबर होगा तब भी हम 3 से ही करेंगे। अगर जितने इसमें लेटर हैं उससे मल्टीप्लाई किया होगा तो तब भी 3 से ही हम करेंगे। तो why R F को आप यहाँ पे करोगे तो वाई का अपोजिट क्या होता है, why R F opposite का, इनका सम का, इनके अपोजिट का सम करना है, फिर 3 से मल्टीप्लाई करना है। तो वाई का अपोजिट 2 हो गया, आर का 9 हो गया, एफ का यू 21 हो गया, तो 21 और 9 30, 30 2 32 हो जाएगा। 32 को 3 से मल्टीप्लाई करोगे तो आप बोलोगे 3 दूनी 6, 3 तिया 9, 96 इसका आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन 4 जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बी I R D को ये लिखा हुआ है, यानी कि बी से डी गया प्लस दो है, आई से के गया प्लस दो है, आर से टी गया प्लस दो है, डी से एफ, तो इसमें आपका प्लस टू है, प्लस टू सभी में प्लस टू है, प्लस टू यही दिख रहा है। तो सीधे ईगल को कर लो, ई से 5 2 7 यानी कि जी होना चाहिए, तो ये ऑप्शन तो नहीं होंगे, ठीक है। अब इन दोनों में आपका लास्ट में आप देख लेते हैं, ठीक है, या आप देखोगे ए से प्लस टू होगा तो यानी कि जी सी होना चाहिए, तो आप देखो ना तो ये आंसर होगा, तो आपका सीधे आंसर क्या हो गया, ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर हो जाएगा। सिंपल सा पैटर्न है, सभी में प्लस टू है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आर you see के, Are you सी के, इसे आपका क्या लिखा हुआ है, T W A I. R से टी प्लस टू है, यू से डब्लू प्लस टू है, सी से ए माइनस टू है, के से आई माइनस टू है। तो शुरुआत के दो में प्लस टू है, बाद के दो में माइनस टू है। तो सेम आप यहाँ पे के एन ओ एम को करोगे, आप बोलोगे के से प्लस टू करोगे तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, तेरह यानी कि एम मिलेगा, और यहाँ पे आप प्लस टू करोगे तो पी मिलेगा, एम पी होना चाहिए। तो सीधे आपका आंसर ये हो गया, और ऑप्शन है ही नहीं शुरुआत में, आप देख सकते हो। तो एम पी एम के इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एस एच ई को यहाँ पे ई I T लिखा है, तो कहीं ना कहीं आप देखोगे एस एच ई, ठीक है, E I T cross pattern आपको नजर आ रहा है। आप बोलोगे S T plus one, E को ई लिखा हुआ है और एच को आई लिखा हुआ है प्लस वन, ठीक है, तो जो लास्ट वाला है उसे सेम लिखा हुआ है। ऐसे ही आप एस यू एन को कर दोगे तो एन को एन लिखा जाएगा शुरुआत में, और बाकी आपका प्लस वन है। एस को प्लस वन करोगे तो यहाँ पे टी आएगा, और यू को प्लस वन करोगे तो यहाँ पे वी आ जाएगा, तो एन वी टी इसका आंसर होगा। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन फोर है। बहुत आसान क्वेश्चन है। अब यहाँ पे आप देखोगे ये आपका इस तरीके से जिग जैग वाले आते हैं, मतलब पहले तो आपके सिंपल पैटर्न आते थे, अगर प्लस वन यहाँ के तो इसमें भी प्लस वन क्या होता, तो अभी आप यहाँ पे सेम भी लिख सकते हैं, यहाँ पे ई से प्लस टू भी हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है, ये आपको ध्यान में रखना। ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर है। अब आपको बताना है एस के लिए क्या कोड होगा। अब देखो क्या एस आपका पहले स्टेटमेंट में है, अब पहले स्टेटमेंट में एस है ही नहीं, तो इसका मतलब इनमें से तो कोई भी आंसर नहीं होगा, ना तो आठ होगा, ना ही आपका नौ होगा, ना ही आपका एक होगा, तो सीधे आपका आंसर ऑप्शन फर्स्ट हो गया थ्री होगा। देखो जी एच ओ एस टी आपका एस आपका इसमें है, तो इसका आंसर, इसका जो कोड भी होगा वो आपका इसी में होना चाहिए। तो आप देखो यहाँ पे थ्री ऐसा नंबर है जो आपको इसी में नज़र आ रहा है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, बाकी आपका इसका कोई भी आंसर नहीं होगा। तो ऑप्शन फर्स्ट इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है मेन को ये लिखा हुआ है, मेल को ये लिखा गया है, मैनी को आपको बताना है। तो आप देखो मेन को क्या लिखा हुआ है, M A I N, main को आपको लिखा गया है O H B L. M से ओ हम बोलेंगे तो एम से ओ आप बोलोगे तेरह दो पंद्रह, लेकिन यहाँ पे आप देखो मेल को एम को एम ही लिखा है, तो इसका मतलब ये आपका जो इसके फेस, इसके सामने लेटर है वो गैप तो नहीं है, तो क्रॉस पैटर्न हो सकता है। अगर यहाँ पे आपका प्लस टू का गैप है तो यहाँ पर भी तो प्लस टू का होना चाहिए था, अगर ये वाला होता तो ये तो आपको नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब ये पैटर्न तो नहीं है, फिर आपका क्रॉस में हो सकता है। तो आप देखोगे क्रॉस में नज़र भी आ रहा है, एम से एल गया, आप बोलोगे एम से एल है, और यहाँ भी आप देखो एम को एल ही लिखा गया है। तो मैं यहाँ पे इसको सीधे रिवर्स में करके आपको समझा रहा हूँ कि रिवर्स से ही पैटर्न होगा ताकि आपको समझ में आ जाए। अगर आप एम ए I N को रिवर्स में लिखते हो तो आप क्या लिखोगे, एन आई ए एम लिखोगे, ये लिखोगे, इससे आपका ओ एच बी एल लिखा हुआ है। तो एन से ओ गया, आप बोलोगे आपका प्लस वन है, आई से एच गया माइनस वन है, ए से बी गया प्लस वन है, एम से एल गया तो आप बोलोगे एम से एल गया तो यहाँ पे आपका क्या है, माइनस वन है, तो plus one minus one plus one minus one pattern है। ऐसे ही आप मैनी को कर लोगे, M A N Y, reverse में लिखना है तो वाई एन ए एम होगा, और वाई से प्लस वन करोगे तो आपको जेड मिलना चाहिए, और एन से माइनस वन करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा, एन से माइनस वन करोगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा एम, जेड एम होना चाहिए। फिर प्लस वन करोगे बी मिलेगा, फिर माइनस वन करोगे एल मिलेगा, तो यानी कि जेड एम बी एल इसका आंसर होगा, जो कि आपका ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, आपको बताना है गैजेट्स के लिए क्या कोड होगा। आप देखो गैजेट्स आपका पहले स्टेटमेंट में है, दूसरे स्टेटमेंट में भी है, दोनों में है, तो इसका कोड भी जो होगा वो दोनों में होगा। क्या डीजे हो सकता है? आप बोलोगे हाँ डीजे हो सकता है, ये दोनों में, तो डीजे तो हो सकता है। फिर आप देखो एसक्यू हो सकता है क्या? एसक्यू नहीं हो सकता क्योंकि दोनों में नहीं है। क्या टीवाई हो सकता है? हाँ टीवाई भी हो सकता है क्योंकि दोनों में है। तो आप क्या बोलोगे, आइदर डीजे और टीवाई, आइदर टीवाई और डीजे ऑप्शन टू करेक्ट होगा। तो आइदर वाला होगा तो एक बार ये जरूर ध्यान में देना। तो इन दोनों में से आपका कोई भी हो सकता है, आइदर टीवाई और डीजे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है एन क्यू आर पी, इसे आपका लिखा हुआ है R U V T, R U V T लिखा है तो आप देखोगे प्लस चार आपको दिख रहा है, सत्रह चार इक्कीस है, अट्ठारह चार बाईस है, सोलह चार बीस है, सभी में प्लस चार है। तो के सी यू एम, के सी यू एम, तो के में प्लस चार करोगे तो आपको ओ मिलेगा, ठीक है। सी में प्लस चार करोगे तो ओ के बाद जी मिलेगा, तो आपका एक ही ऑप्शन है ओ जी वाई क्यू इसका आंसर हो जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन होगा, बाकी आपका कोई भी आंसर नहीं हो सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पैंथर को ये लिखा है, अनदर को ये लिखा है, आपको बताना है ओ के लिए क्या होगा। क्या ओ आपका पहले स्टेटमेंट में है? तो इनमें से तो कोई भी आंसर नहीं हो सकता, ना तो जीरो होगा, ना ही एक होगा, ना ही चार होगा, ना ही छः होगा, ना ही दो होगा, ना ही आठ होगा, आठ भी नहीं होगा और तीन भी नहीं होगा, ये तीनों आंसर नहीं हो सकते। आपका राइट आंसर ऑप्शन फोर हो जाएगा, क्योंकि ओ आपका इस स्टेटमेंट में है और सिर्फ नाइन ऐसा नंबर है जो इस स्टेटमेंट में। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, सेकेंड में हो जाने चाहिए। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है सी वाई सी एल ई को ये लिखा हुआ है। अब देखो सी के नीचे या तो इसकी पोजीशन आ सकती है या पोजीशन से रिलेटेड कुछ मल्टीप्लाई करके लिखा हो सकता है या इसके अपोजिट की पोजीशन आ सकती है। यहाँ पे आपको चौबीस दिख रहा है तो सी का अपोजिट चौबीस होता है, सीधे दिख रहा है। फिर वाई का अपोजिट दो होता है, दो दिख रहा है। फिर सी आया, इसका अपोजिट चौबीस है। फिर एल का अपोजिट ओ पंद्रह, ई का अपोजिट बाईस है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अपोजिट लिखे हुए हैं। तो सीधे आप यहाँ पे म्यूजिक को करोगे M U S I C, M का अपोजिट एन होता है चौदह, यू का अपोजिट एफ होता है छः, एस का अपोजिट एच होता है यानी कि आठ, आई का अपोजिट अट्ठारह और चौबीस, ये आपका होना चाहिए। तो यानी कि चौदह छः आठ अठारह, चौदह छः आठ अठारह चौबीस होना चाहिए। ये आपको पहले ऑप्शन में दिख रहा है, तो आपका राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एम पी क्यू ओ, इसे क्या लिखा हुआ है, एम पी क्यू ओ, इसे लिखा हुआ है यहाँ पे के एन एस क्यू, ये लिखा हुआ है। एम से के गया तो आप बोलोगे माइनस टू है, पी से एन गया माइनस टू है, क्यू से एस गया सत्रह दो उन्नीस प्लस टू है, ओ से क्यू गया प्लस टू है। तो शुरुआत के दो में माइनस टू है, बाद के दो में प्लस टू है। आसान क्वेश्चन है। तो ऐसे ही आप यहाँ पे ई I N W को करोगे तो आप कहोगे माइनस टू करोगे तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, आप बोलोगे सी मिलेगा, और फिर माइनस टू करोगे तो आप बोलोगे यहाँ पे जी मिलेगा, सी जी होना चाहिए, तो ये ऑप्शन कोई भी नहीं होगा। सीधे आपका आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, C G P Y. Next question देखो, नेक्स्ट देखो बोथ को डी क्यू वी जे लिखा है, बी से प्लस टू है, ओ से पंद्रह दो सत्रह, टी से बीस दो बाईस, एच से, यहाँ पे सभी में प्लस टू है, सभी में प्लस टू है, तो आप देखोगे प्लस टू है। तो ऐसे ही डब्ल्यू I L L में भी प्लस टू होगा, तेईस दो पच्चीस वाई होना चाहिए, ये तो बिल्कुल नहीं होंगे। उसके बाद यहाँ पे आई प्लस दो, यहाँ पे प्लस दो करोगे तो के होना चाहिए, तो वाई के से स्टार्टिंग होगी, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा, ऑप्शन टू यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, Y K N N. Next question देखो, नेक्स्ट है आपको बताना है एस के लिए क्या कोड होगा। अब देखो क्या एस पहले स्टेटमेंट में है, तो इसका मत, पहले स्टेटमेंट में है नहीं है, तो इसका मतलब इसमें से तो कोई भी आंसर नहीं हो सकता, ना तो आपका एंड एट द ये एंड होगा, ना ही आपका थ्री होगा, ना ही फोर होगा, तो सीधे आंसर क्या होगा, ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा at the rate. Next question देखो, नेक्स्ट है रेडियो को ये लिखा हुआ है R S A Z D का डी का ई लिखा हुआ है, ठीक है, अपोजिट नहीं है यहाँ पे। आप देखोगे R A D I O, R A D I O, इसे आपका लिखा हुआ है S Z E H P, तो R S plus one, A Z minus one, D E plus one, I H minus one, O P plus one, ये plus one minus one plus one minus one plus one वाला पैटर्न है, सिंपल सा है। तो ऐसे ही आप टेलीविज़न को करोगे, टी से प्लस वन करोगे तो आपको क्या मिलेगा, टी से प्लस वन करोगे तो यू, फिर ई से माइनस वन करोगे तो आपको यहाँ पे डी मिलना चाहिए, यू एल से प्लस वन करोगे तो आपको यहाँ पे एम मिलना चाहिए, ई से माइनस वन डी मिलेगा, वी से प्लस वन करोगे तो आपको यहाँ पे डब्लू मिलेगा, आई से माइनस वन करोगे तो आपको यहाँ पे एच मिलेगा, एस से प्लस वन करोगे तो टी मिलेगा, आई से माइनस वन करोगे एच, ओ से प्लस वन करोगे तो पी मिलेगा, एन से माइनस वन करोगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे एम। तो ये तो नहीं हो सकता, ठीक है। आपका क्या है, U D M D, U D M D, W H T H P M, पहला ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। आसान का आसान सा क्वेश्चन है, plus one minus one plus one minus one plus one किया है। नेक्स्ट देखो, बेक को ये लिखा हुआ है, ठीक है, बी ए के ई, इसे लिखा हुआ है एफ डी एम एफ, तो क्या दिख रहा है, बी से एफ प्लस चार है, ए से डी आप बोलोगे आपका यहाँ पे प्लस तीन है, के से एम प्लस टू है, ई से एफ प्लस वन है, तो सिंपल है plus four plus three plus two plus one है। ऐसे ही आप एम ओ सी को, को करोगे तो आप देखोगे प्लस वन करोगे तेरह चार सत्रह क्यू हो जाएगा, प्लस तीन करोगे तो आप बोलोगे यहाँ पे पंद्रह, पंद्रह तीन अट्ठारह क्यू आर होना चाहिए, क्यू आर एक ही ऑप्शन है, क्यू आर ई एल इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो क्या है, W W J sorry W J S L, इसे लिखा हुआ है पच्चीस बारह इक्कीस चौदह, बहुत ही आसान है, प्लस टू है, प्लस टू है, प्लस टू है, प्लस टू है, तो सीधे पी से प्लस टू अट्ठारह से शुरू होना चाहिए, तो कोई भी आंसर इसमें से ये तीन नहीं होगा, तो बहुत आसान है, सीधे ऑप्शन फोर इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है मंकी को आपको बताना है क्या होगा। देखो मंकी जो है आपका सिर्फ पहले स्टेटमेंट में, तो इसका कोड भी जो होना चाहिए पहले में ही होना चाहिए। क्या 55 हो सकता है? हाँ हो सकता है, क्योंकि किसी स्टेटमेंट में है। 66 तो नहीं होगा, यहाँ आपको दिख रहा है। 88 भी नहीं होगा, तो सीधे इसका आंसर क्या हो जाएगा, 55 होगा, जो कि आपका ऑप्शन फोर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट में एस के लिए बताना है। आप देखो एस आपका पहले स्टेटमेंट में है ही नहीं, तो इसका मतलब ये तो कोई भी आंसर नहीं हो सकता, ठीक है, ना तो टू होगा, ना ही फाइव होगा, ना ही सेवन होगा, ना ही जीरो होगा, तो इसका सीधे आंसर ऑप्शन थ्री होगा, सिक्स इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आप देखो एस तो आपका इसी स्टेटमेंट में है, तो इसका आंसर भी तो इसी में होना चाहिए, तो ऐसा जो है आपका सिक्स ही है जो आपका इसी में दिख रहा है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन थ्री यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट आपका लिखा हुआ है T E R R A I N, इसे आपका लिखा हुआ है यहाँ पे V E T T A I P, ये दिख रहा है ई और आई और ए, इन्हें तो सेम लिखा हुआ है, यानी कि जो आपके वॉवल्स हैं उन्हें तो सेम लिखा हुआ है, सेम लिखा हुआ है, और कंसोनेंट में आपका प्लस टू किया हुआ है, प्लस टू दिख रहा है यहाँ पे, प्लस टू प्लस टू, तो यानी कि जो आपके कंसोनेंट है उसमें प्लस टू है। आसान सा क्वेश्चन है, तो यानी कि ओ ओ तो आपका सेम होने चाहिए, यानी कि सेकेंड और सेकेंड लास्ट तो ओ होना चाहिए। हम कर ही लेते हैं इसको, M O T O R, M से तेरह दो पंद्रह ओ आएगा, ये ओ होगा, शुरुआत डबल ओ से होगी, तो ये तो नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। फिर आपका टी में प्लस टू we होना चाहिए, ओ ओ वी होगा, तो आपका एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट हो जाएगा, O O V O T. Next देखो, I F F को 21 लिखा हुआ है, ए आर बी को भी 21 लिखा हुआ है, तो क्या हो सकता है 6 6 12 9 21, यानी कि ये तो इसका सम ही दिख रहा है 6 6 12 9 21। आप देखोगे 18 2 20 1 21 सम है, तो यहाँ पे आप बोलोगे इसका सम तीन प्लस एक प्लस तेईस, तो तेईस तीन छब्बीस प्लस एक सत्ताईस हो जाएगा, तो ऑप्शन थ्री यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखो P U P I L को सोलह इक्कीस सोलह नौ बारह पोजीशन लिखी हुई है इनमें, तो सीधे आप यहाँ पे सोलह इक्कीस अट्ठारह उन्नीस पाँच इसका आंसर हो जाएगा, जो कि बहुत आसान क्वेश्चन है। सोलह इक्कीस सोलह इक्कीस अट्ठारह सोलह इक्कीस अट्ठारह उन्नीस पाँच, ऑप्शन फोर जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, ये शायद क्वेश्चन ये वाला आपका रिपीट हो गया दो बार, क्योंकि इससे पहले भी तो यही क्वेश्चन था यहाँ पे, तो इसका सीधे राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड हो जाएगा, ओ ओ वी ओ टी। ठीक है, दो बार आ गए, तो इसका right answer O O V O T हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है जेड सी जे वी, इसे लिखा है Y B I U, Y B I U लिखा है तो माइनस वन दिख रहा है, minus one minus one minus one, सभी में माइनस वन है, तो ई वाई ओ आर को माइनस वन करोगे तो डी आएगा, एक्स और ये एन और ये Q, D X N Q इसका आंसर होगा, जो कि ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, इसे सिक्सटी थ्री लिखा है और अबेकस को यहाँ पे लिखा है फोर्टी टू, फिजी को आपको बताना है क्या होगा। अब देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन आप यहाँ पे सम करके भी देख सकते हो। अगर आप देखोगे, अगर आप इसका सम करते हो, आप देखो दो एक तीन चार तीन सात सात एक आठ और उन्नीस और आठ करोगे बयालीस तो नहीं मिलने वाला। इसे ध्यान में रखना अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पे कन्फ्यूजन होगा आपको। आप देखो सम करके बयालीस नहीं आ रहा है, इसका अपोजिट करोगे तो ये बयालीस से ज़्यादा आ जाएगा। देखो दो बार तो तीन बार तो ए है, यानी कि इसका अपोजिट छब्बीस छब्बीस होगा, वो बहुत ज़्यादा आ जाएगा। तो ध्यान में आपको ये रखना है, यहाँ पे जो फोर्टी टू दिया हुआ है, यहाँ पे जितने इस वर्ड में लेटर हैं आप देखोगे टोटल इसमें लेटर कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल जो लेटर हैं वो छः हैं। और बयालीस कैसे आएगा, अगर इसको सात से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, बयालीस मिल जाएगा। ठीक है, ये ध्यान में रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें आप सोच सकते हो। यहाँ पे इस सेम आप यहाँ पे करोगे, आप देखोगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल आपके कितने नौ हैं। इसे सात से मल्टीप्लाई किया तो आपका सिक्सटी थ्री आया, तो ये आपका यहाँ पे क्या है, फिक्स नंबर है। तो ऐसे ही आप देखोगे इसमें आपके टोटल कितने हैं, आप बोलोगे पाँच हैं, और पाँच को आप सात से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, पैंतीस आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन फोर होगा। इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, तो ये आप ध्यान में रखना है, इसे आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है, डबल स्टार लगा लो इसे। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन फोर यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है ईगल को ये लिखा गया है, ई से डी है, आप देखोगे ई से डी माइनस वन है, ए से जेड माइनस वन है, जी से एफ माइनस वन है, एल से के माइनस वन है, ई से डी माइनस वन है। तो सभी में आपका यहाँ पे क्या है, माइनस वन माइनस वन है, तो सभी में आपका माइनस वन है, माइनस वन ये आपको दिख भी रहा है। तो ऐसे ही आप सिंस को करोगे, S I N C E को माइनस वन करोगे, एस से माइनस वन करोगे तो क्या आएगा, आप बोलोगे आर आएगा, फिर माइनस वन करोगे एच आएगा, फिर आप देखोगे यहाँ पे आर एच, आर एच एक ही ऑप्शन है तो ऑप्शन टू यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बाकी कोई भी ऑप्शन में ऐसा नहीं आ रहा है माइनस वन, तो इसका राइट आंसर आपका सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, क्लर्क को यह लिखा है सी से बी माइनस वन है, एल से के माइनस वन है, ई को ई लिखा हुआ है और आर से क्यू माइनस वन है, के से जे माइनस वन है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप बोलोगे जो आपके वॉवल्स हैं उसे तो आपका सेम लिखा हुआ है, जो आपके कंसोनेंट है उसमें आपका क्या लिखा हुआ है, माइनस वन किया हुआ है। तो पी ओ एस टी को कर लो, यहाँ पे पी से माइनस वन करोगे ओ आएगा, ओ को ओ लिखना है, सेम लिखना है, डबल ओ से शुरुआत होगी तो एक ही ऑप्शन है। बाकी आप देखोगे माइनस वन इसे करोगे तो आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, आप बोलोगे आर आएगा, यहाँ माइनस करोगे एस आएगा, तो ओ आर एस इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन टू जो होगा वो आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, एल I S P को, एल I S P आप देखोगे अपोजिट लिखा है, एल का ओ, आई का आर, एस का एच, तो ये तो आपके अपोजिट है। तो बी का अपोजिट वाई होगा, ओ का अपोजिट एल होगा, टी का जी होगा, ई का वी हो जाएगा, तो वाई एल जी वी इसका आंसर होना चाहिए, जो कि आपका ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है आपका एक्सेस को ये लिखा हुआ है, ठीक है, पाँच दो सात, चौबीस दो छब्बीस, फिर आपका यहाँ पे तीन दो पाँच, पाँच दो सात, उन्नीस दो इक्कीस, तो यहाँ पे सिंपल सा है, प्लस टू किया हुआ है, सभी में प्लस टू है। तो आप ऐसे ही यहाँ पे E S C A P E को करोगे तो आप देखोगे प्लस टू करोगे तो सात आना चाहिए, प्लस टू करोगे तो इक्कीस आना चाहिए, प्लस टू करोगे तो पाँच आना चाहिए, सात इक्कीस पाँच, प्लस टू करोगे तो तीन आना चाहिए, प्लस टू करोगे तो सोलह दो अट्ठारह, प्लस टू करोगे तो सात आना चाहिए। तो आपका आंसर सात इक्कीस पाँच तीन अट्ठारह सात होगा, सात इक्कीस पाँच तीन अट्ठारह सात, ऑप्शन फर्स्ट जो होगा वो आपका क्या होगा, करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, आर के लिए आपको कोड बताना है। आर आप देखो पहले स्टेटमेंट में यहाँ है ही नहीं आर, तो इसका मतलब दो चार पाँच नौ छः में से तो कोई आंसर नहीं होगा, ना तो दो होगा, ना चार होगा, ना पाँच होगा, ना नौ होगा, ना छः होगा, तो ये तो आंसर नहीं हो सकते। सीधे इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर थ्री इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है केस को ये लिखा गया सी ए एस सी, केस को लिखा गया है F T B D, C से एफ प्लस तीन आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, और यहाँ भी आप देखो सी से सी से एफ प्लस तीन ही है, तो यहाँ भी एफ होना चाहिए था शुरुआत में, सी से प्लस तीन एफ होना चाहिए था, लेकिन ऑप्शन में कहीं नहीं है, तो इसका मतलब ये पैटर्न तो नहीं नज़र आ रहा है। फिर क्रॉस में हो सकता है क्योंकि यहाँ पे डी दिख रहा है, सी से डी, ई से एफ, ए से बी, एस से टी, तो प्लस वन है क्रॉस में, क्रॉस में जो है ये आपका प्लस वन है। तो ऐसे ही आप बोलोगे सी ए एल एफ को आप यहाँ पे करोगे तो प्लस वन होगा, तो आप देखोगे एफ से प्लस वन करोगे तो जी आएगा, सी से प्लस वन करोगे डी आएगा, एल से प्लस वन करोगे एम आएगा, ए से प्लस वन करोगे बी आएगा। तो जी एम बी डी इसका आंसर होना चाहिए, जो कि आपका ऑप्शन थ्री करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ए के लिए क्या कोड होगा। आप देखोगे ए आपका पहले स्टेटमेंट में, तो जो आपका आंसर होना चाहिए पहले स्टेटमेंट में ही होना चाहिए। क्या पाँच हो सकता है? नहीं, क्योंकि पाँच रिपीट हो रहा है। क्या सात हो सकता है? सात भी रिपीट हो रहा है। एक हो सकता है, एक भी रिपीट हो रहा है। दो हो सकता है, हाँ जी दो हो सकता है, क्योंकि दो रिपीट नहीं हो रहा है, तीन रिपीट हो रहा है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा? ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, टू। नेक्स्ट देखो, बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत बार ये रिपीट हो रहे हैं, अब तो ये आपको समझ में आ जाना चाहिए। टी आपका पहले स्टेटमेंट में है नहीं, तो ना तो इसका चार हो सकता है, ना ही इसका आंसर नौ हो सकता है, ना ही सात हो सकता है, ना ही छः हो सकता है, ना ही दो, ना ही एक भी नहीं हो सकता, क्योंकि पहले स्टेटमेंट में ये वाले तो कभी भी आंसर नहीं होंगे, क्योंकि आपका टी जो है इस स्टेटमेंट में नहीं है। तो सीधे इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा, फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फिगर को आपका ये लिखा हुआ है, ठीक है, तो आप देखोगे फिगर को आपका ये लिखा हुआ है F I G U R E, figure को आपका यहाँ पे V S U G J W लिखा हुआ है, ठीक है। और आगे आप देखोगे कॉपीड को ये लिखा है, इसका आंसर ना आप कमेंट में बताओगे, ठीक है, इसका आंसर कमेंट में आप बताना, ठीक है, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना। अब ये पैटर्न पहले मैं करा चुका हूँ इसी क्लास में, तो इसका आंसर आपको सभी को कमेंट में बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा एट्टी क्वेश्चन का, ठीक है। पांच क्वेश्चन और बचे हैं, ठीक है, आसानी है, ठीक है। आप देखो डी को सोलह लिखा है, चार का स्क्वायर है, दो का स्क्वायर चार है, बीस का स्क्वायर चार सौ है, तो आठ का स्क्वायर यहाँ पे चौंसठ हो जाएगा, ऑप्शन टू करेक्ट होगा। यहाँ देखो ब्राइट को क्या लिखा जाएगा, आप देखो ब्राइट आपका दोनों स्टेटमेंट में, तो इसका कोड भी दोनों में होना चाहिए। क्या एम क्यू हो सकता है? एम क्यू दोनों में नहीं, नहीं। बी जे हो सकता है, हाँ बी जे इसका आंसर हो जाएगा, तो राइट आंसर क्या होगा? बी जे होगा। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन फोर यहाँ पे करेक्ट होगा, बी जे, ठीक है, सभी को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फ्यूचर को ये लिखा गया है, आइसलैंड को आपको बताना है क्या, एफ से आई छः प्लस तीन नौ, यू से एक्स प्लस तीन है, टी से डब्लू प्लस तीन है, यू से एक्स प्लस तीन है, आर से you plus तीन है, यानी कि सभी में आपका यहाँ पे प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन है। तो ऐसे ही हम L V O D Q G को करेंगे तो आप बोलोगे एल से प्लस तीन बारह तीन पंद्रह, यहाँ पे पंद्रह आएगा, ठीक है, सॉरी इसे नहीं करना है, ये नहीं करना है, हमें करना है जर्सी को, J E R S E Y, देखो प्लस तीन करोगे तो आपको यहाँ पे तेरह एम प्लस तीन एच, एम के बाद एच आना चाहिए, प्लस तीन यू, एम एच यू होना चाहिए, जो कि आपका सिर्फ ऑप्शन थ्री में है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो सभी में आपका क्या है यहाँ पे प्लस तीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, डोर, डोर के लिए क्या होगा? आप देखो डोर आपका पहले स्टेटमेंट में है और दूसरे में, दोनों में है। तो आप देखो डब्ल्यू यू हो सकता है क्या? नहीं, के ओ हो जाएगा। देखो के ओ आपका दोनों में है, तो ऑप्शन थ्री क्या होगा इसका राइट आंसर होगा के ओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका भी आंसर आपको कमेंट पे देना है। तो दो क्वेश्चन है और दोनों पैटर्न आपको यहाँ पे कराए हैं। एक तो 80 का आपको कमेंट में देना है और 85 का आपको कमेंट में आंसर देना है। दोनों क्वेश्चन जो हैं ये आपको पहले करा चुके हैं और इसमें से दोनों इंपॉर्टेंट भी हैं, तो दोनों ध्यान में रखने। तो इसका आंसर आप सभी कमेंट में देंगे। ये जो क्वेश्चन थे ये सारे के सारे क्वेश्चन यहाँ पे जो आपका SSC CGL 2024 Tier 1 में पूछे गए थे। काफ़ी आप देखोगे काफ़ी पैटर्न जो हैं वो आपका रिपीटेड पैटर्न है, तो आपके इतने टफ क्वेश्चन भी नहीं है। कुछ क्वेश्चन जो हैं वो आपको ध्यान में रखने हैं, जैसे एक क्वेश्चन तो 80 आपको ध्यान में रखना है, 85 भी आपको ध्यान में रखना है, और एक आपको ध्यान में रखना है जो मैंने बोला था जिसमें आपका लेटर टोटल जो वर्ड में लेटर थे उसको मल्टीप्लाई करके लिख रहे थे, वो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। स्क्वायर वाला आप ध्यान में रख सकते हो, इस तरीके से स्क्वायर भी दिया जा सकता है। तो ये पैटर्न आपको ध्यान में रखना है। तो सारे के सारे क्वेश्चन मैंने यहाँ पे आपको करवा दिए हैं। तो ये आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए और 2025 के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। सीजीएल के जो भी आपका एग्ज़ाम होगा तो उसके लिए इंपॉर्टेंट हैं और टीसीएस ने कराए हैं, तो यही पैटर्न आपको आगे भी देखने को मिल सकते हैं। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं आगे फिर किसी और टॉपिक के सारे क्वेश्चन के साथ। हम देखें जो भी क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं, इससे आपकी अच्छी एक प्रैक्टिस भी हो जाएगी। बाकी CGL tier 2 के लिए अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो आप प्रैक्टिस बैच ले सकते हैं, जिसमें आपको अच्छे क्वेश्चन के मिक्स क्वेश्चन यहाँ पे मिल जाएंगे, वो अच्छे पैटर्न आपको वहाँ पे मिल जाएंगे, वो आप वहाँ से ले सकते हैं।